शुरुआत तो कविताओं से मेरी भी हुई, लेकिन वो कविताएँ उसी तरह है कि जैसे बचपन में कोई आप कूद फांद करते हुए कोई आपका वीडियो बना ले। मैं मैं कादीपुर की जिस पाठशाला में पढ़ता था तो वहाँ तहसील का सबसे बड़ा अधिकारी जो है तहसीलदार होता था। तहसीलदार का लड़का भी उसी टाट पट्टी पे पढ़ रहा है। तो पहले इतना भेद नहीं था, शिक्षा के क्षेत्र में तो बिल्कुल भेद नहीं था। एक डेप्थ भी तो एक यथार्थ होता है, और उसके लिए ज़रूरी है कि आप थोड़ा दूर से देखें, बहुत करीब से आप कुछ किसी चीज़ को देखेंगे तो आप देख नहीं पाएंगे। और सीन यहाँ तक आगे बढ़ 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 गया था कि जैसे जिसको पेपर देना है वो बैठता नहीं था टेबल पर, जिसकी लिपि अच्छी होती थी वो कॉपी लिखता था। ये अफवाह उड़ी कि जब मार्कंडेय जी निकले तो अखिलेश उनको गड्ढे में गिराने के लिए जो है वो हाँ कि उनके धीरे धीरे उनके बगल में चल रहा था। मुझे लगता है अमरकांत जी के सोहबत में आने से या जो भी उनके साथ समय बीता, बहुत कुछ सीखा मैंने जो है वो कहानी के बारे में ख़ास तौर पर। अखबार की खबर भी हो सकती है, छोटी सी खबर हो सकती है, मैं उससे भी कहानी मैंने बनाई, लेकिन वो एक केवल फ्रेम होता है। नब्बे के बाद आप कहानियों की एक सूची बनाएं श्रेष्ठ कहानियों की, तो काफ़ी उसमें लंबी कहानियाँ मिलेंगी जो है वो। तो क्यों कहानियाँ लंबी होने लगी? विमर्श में प्रायः ये देखा गया है कि एक शत्रु होना, एक शत्रु होना चाहिए जो है वो, तो उसमें वो जो संपूर्ण समाज की सुंदरता का स्वप्न है वो वो थोड़ा गौर हो जाता है। मैं तो बड़ी गर्दिश में था, मैं मेरे सामने विकल्प ये था कि मैं अपने परिवार को लेके गांव चला जाऊं, वहीं गांव के स्कूल में अपने बच्चों को पढ़ाऊं। कड़वाहट मेरी ज़बान पर रहती है, मैं कड़वा बोल ही देता हूँ जो है, बहुत बार अपने को कंट्रोल करता हूँ, लेकिन धीरे धीरे अब काफ़ी कंट्रोल कर लिया है। हो सकता है कुछ लेखक हों जो सोचते हों कि केवल जो इस क्षण घट रहा है जो, तो उनके लेखन में बहुत तात्कालिकता आपको दिखाई देगी।
नमस्कार, स्वागत है आपका संगत में। मेरा नाम है अंजुम शर्मा। आज हमारे बीच जो शख्स हैं वो जितने इलाहाबादी हैं उतने ही लखनवी भी हैं। उनकी ख्याति एक कथाकार के तौर पर तो है, लेकिन संपादक के तौर पर भी वो कम लोकप्रिय नहीं हैं। Tadbhav पत्रिका निकालते हैं, इससे पहले भी कई पत्रिकाओं का संपादन कर चुके हैं। इसके अलावा जब उन्होंने संस्मरण लिखे तो लोगों ने कहा कि बचपन की स्मृतियों में ऐसे भी जाया जा सकता है, क्या आपने समकालीन रचनाकारों पर ऐसे भी लिख सकते हैं? लोगों को आश्चर्य हुआ तो उन्होंने उसके बाद Aks लिखा, वह जो यथार्थ था, उनकी ऐसी ही संस्मरणात्मक पुस्तकें हैं।
जब कहानियां लिखी तो रोचकता ऐसी बनाई कि यथार्थ के साथ कहीं भी समझौता नहीं किया। सरोकार और प्रतिबद्धता हमेशा उनके मूल में रही। चिट्ठी उनकी बहुत लोकप्रिय रचना है। इसके अलावा यक्षगान, जलडमरू मध्य जैसी रचनाओं के रचयिता और Tadbhav पत्रिका के संपादक अखिलेश। बहुत बहुत स्वागत है अखिलेश जी। इन दिनों वैसे जैसे मैंने कहा कि Aks जब आपकी आई तो लोगों ने कहा कि वही संस्मरण ऐसे भी लिख सकते हैं, क्योंकि वो न केवल आपके समय पर है, साहित्य पर, और जितनी आसपास आपकी घटनाएं उस दौर में घट रही थी उन तमाम चीज़ों को आपने लेकर वो संस्मरण लिखा। उसके बाद से क्या लिख रहे हैं?
दरअसल उसके बाद से न कहूँ मैं मैं कहना चाहूँगा उसके जो उसके बाद से लिख रहा हूँ वो उसके पहले से भी लिख रहा था।
हम्म। अच्छा।
मैं अपने एक अगले उपन्यास पर काम कर रहा हूँ और उसके कुछ हिस्से Aks के पहले लिखे गए थे और उसके बाद भी धीरे धीरे कच्छप गति से काम करता।
हम्म।
दरअसल मेरी शैली कच्छप गति से काम करने की है और बीच में एक मूड बना तो कई सारे संस्मरण लिख दिए और उनको एक पुस्तक की तरह पुस्तक की योजना बना करके ही वो संस्मरण लिखे गए, जिसमें कुछ छपे थे, कुछ अनछपे अध्याय रहे और बाद में वो पुस्तकाकार Aks के रूप में सामने आया आप लोगों के।
हम्म।
और अब मेरी पूरी आजमाइश जो है या पूरी मशक्क़त लेखन के क्षेत्र में यही है कि मैं अपना उपन्यास पूरा कर सकूं।
हम्म। कच्छप गति से लिखने के लाभ भी होते होंगे और नुकसान भी होते होंगे?
अब नफ़ा नुकसान सोच करके तो <laughs> कभी नहीं लिखा, बस शुरू से ही था।
हाँ। आजकल तो लोग एक एक साल में तीन तीन चार चार किताबें ला रहे हैं।
अब उनमें ज़्यादा ऊर्जा होगी, लेकिन मेरा शुरू से ही ये तरीका रहा कि बहुत जल्दी मैं नहीं काम कर पाता हूँ। और शायद तो वक्त इसलिए भी लगता है कि जब आप अभिव्यक्ति के साथ अपनी संवेदना और यथार्थ को जो है बरतने के लिए एक भाषा की भी आप तलाश करते हैं और भाषा आपके लिए केवल एक संपूर्ण रूप से नहीं है, एक वाक्य रचना भी आप तैयार करते हैं और वाक्य रचना से आगे बढ़ कर के जब आप एक एक शब्दों पर भी मेहनत आप चाहते हैं और उसमें एक आंतरिक लय की निर्मित करते हैं, तो मुझे लगता है कि फिर वो बहुत जल्दी नहीं हो पाती हैं चीज़ें।
हम्म। हम्म।
जैसे कविता कोई लिखता है तो मेरे लिए एक पृष्ठ का गद्य लिखना एक कविता लिखने जैसा ही होता है लगभग। उसमें जो एक आत्यंतिक लय होनी चाहिए, शब्दों का चयन होना चाहिए और वाक्य रचना।
कविताएं तो आपने भी लिखी हैं।
नहीं, मैंने कविताएं तो मेरे ख्याल से सृष्टि में हर किसी ने, हर कोई रचनाकार होगा तो लिखा ही होगा उसने। और लेकिन कभी शुरुआत तो कविताओं से मेरी भी हुई, लेकिन वो कविताएं उसी तरह है कि जैसे बचपन में कोई आप कूद फांद करते हुए कोई आपका वीडियो बना ले तो और कहे कि नहीं आप बहुत व्यायाम योग के बड़े धनी हैं, तो ऐसा ही था वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
कभी कोई कविता में समाई नहीं रही।
वह जो यथार्थ था आपकी जो पुस्तक है उसका पहला ही वाक्य है, हर कोई अपने बचपन को याद करता है।
जी जी
तो मैं चाहूँगा कि हम आपके बचपन को एक बार याद करें।
जी।
हालांकि आप Aks में और वह जो यथार्थ था में अपने जीवन के सारे अध्याय खोल चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगा कि आप बताएं कि सुल्तानपुर की जनपद की आपकी पैदाइश, पैदाइश से लेकर और स्कूल जाने तक के सफ़र पर पहले बात करते हैं।
पैदाइश मेरी सुल्तानपुर जनपद का, सुल्तानपुर जनपद जो उत्तर प्रदेश के अवध इलाके में पड़ता है, उसकी कादीपुर तहसील थी, वहीं पर मेरा जन्म हुआ था। और एक जैसे कस्बे का जीवन होता है, बड़ा सुस्त, मंथर, एक आलस, आलस से भरा हुआ दृश्य वहाँ आपको दिखाई पड़ते हैं, बहुत तेज़ी नहीं थी।
हम्म,
और वहाँ पर जन्म हुआ एक बहुत निम्न मध्यवर्गीय परिवार या मध्यवर्गीय परिवार आप कह सकते हैं।
हम्म,
एक ऐसा मेरे पिताजी कचहरी में बहुत मामूली सी नौकरी क्लर्क की करते थे।
हम्म,
और जो मैं याद करता हूँ कि जो सबसे ज़्यादा स्मृतियाँ दिमाग में आती हैं, तो मेरा गांव वहाँ से छः मील की दूरी पर था, यानी नौ किलोमीटर के आसपास मलिकपुर में मेरा गांव मेरा था। और उस दौर का वो दौर था जिसमें कोई तहसील में मुकदमा लड़ने के लिए कचहरी के काम से तमाम लोग चले आते थे और कई लोग पढ़ने, रिश्तेदारों के बच्चे पढ़ने चले आ, पढ़, पढ़, पढ़ने चले आते थे।
हम्म,
कुछ लोग मेरे घर पर ही रहते थे, पढ़ते थे। तो एक छोटा सा घर था, उसमें इतने सारे लोग, लोगों का भोजन बनता था। और तब आजकल ना गैस था ना स्टोव था, चूल्हा, लकड़ी, लकड़ी, ईंधन, लकड़ी ही ईंधन होती थी, उससे मेरी माँ और खाना पकाती थी।
चूल्हा।
और मुझे याद है कि बड़ी गीली लकड़ियाँ कई बार आ जाती थी, ज़्यादातर गीली लकड़ियाँ होती थी।
हम्म,
और उस चूल्हे में फूकती थी मेरी माँ, आग बुझ जाती थी, जलती ही नहीं थी आग। और उसकी जो राख थी वो जैसे फूकती थी तो कई बार राख उनके चेहरे पर, उनके बालों पर लग जाती थी जो है वो। और इतने सारे लोगों का खाना बनाना और मेहनत मशक्क़त का काम था। गेहूं बीनती थी, अचार डालती थी, सारे काम गृहस्थी के करती थी। तो मैं, मुझे जो सबसे ज़्यादा चीज़ वहाँ लगती है कि मेरी मान, मैं, मुझे पिता का भी संघर्ष था। पिता का संघर्ष बाहरी था। मेरे पिता का संघर्ष ये था कि एक जो बाद में पता चला हम लोगों को, उस दौर में नहीं उनका वो चरित्र मालूम था कि वो मदद, दोस्त, दोस्ती बहुत निभाते थे।
हम्म।
दोस्ती भी क्या मतलब साथ देते थे लोगों का।
हम्म।
तो बहुत सारे रिश्तेदारों के बच्चे लोग थे, बहुत सारे रिश्तेदार थे, उनके यहाँ कभी कोई ज़रूरत पड़ जाती थी तो पिता से कहते थे।
हम्म।
पिता की क्षमता इतनी नहीं थी कि मदद कर सकें, लेकिन वो कर्ज लेकर के वो मदद करते थे। अगर नहीं है उनके पास तो कर्ज लेकर के मदद करते थे, और घर की परवाह ज़्यादा नहीं करते थे वो, और कर नहीं सकते थे। तो उस प्रक्रिया में कई बार मेरी माँ के गहने भी बिके जो उनके मायके से मिले थे मदद के लिए।
मदद के लिए ही।
और तो मेरी माँ का लगभग यही था हमारे कादीपुर कस्बे में जो स्वप्न था कि कोई, मेरे पिता का भी यही स्वप्न रहा होगा कि बड़े भाई मेरे पढ़ते थे तो इंटर पास कर लें और उसी तहसील में नौकरी कर लें।
हम्म। हम्म।
और मेरे बारे में भी यही स्वप्न रहा होगा, मेरी छोटी बहन थी उसके बारे में भी यही बात रही होगी।
आपने लिखा इसमें कि पिता चाहते थे कि वहीं कचहरी में, तहसील में आपकी नौकरी लग जाए,
हाँ। हाँ, चूँकि इंटर के इंटरमीडिएट के बाद वहाँ पढ़ाई का कोई साधन नहीं था, कोई कॉलेज स्कूल नहीं था, तो ये था बाहर पढ़ाने की क्षमता नहीं थी, तो ये था कि मतलब वहीं हम लोगों का जीवन सिमट जाना था। लेकिन जब मेरे भाई इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम दे रहे थे और मैं कक्षा पाँच में था, यानी मुझे भी छठवीं में एक नए स्कूल में जाना था, तो अचानक मेरे पिताजी का सुल्तानपुर ट्रांसफ़र हो गया और हम लोग सुल्तानपुर आना पड़ा।
नए स्कूल में जाना था। हाँ। हम्म।
फिर जीवन की दिशा बदल गई।
बदल गई।
और कादीपुर कस्बे को लेकर के जो मुझे याद आती है चीज़ कि इंदिरा गांधी की एक सभा थी, नेशनल इंटर कॉलेज के मैदान में थी जो है वो। तो बहुत बार कुछ चीज़ें जो याद करता हूँ मैं, जिनका एक सामाजिक वजन है, तो उसे इंदिरा गांधी, तो उसमें मैं भी गया था और तब सब बच्चे जाते थे।
हम्म।
ऐसा नहीं कि मुझमें कोई सुरखाब लगे थे या कोई मेरी ऐसी रुचि थी, सब बच्चे, मतलब पहले इस तरह होता था, भाई चलो इंदिरा जी आई हैं उनका दर्शन कराया जाए या देख देख लिया जाए।
हम्म।
तो उसमें गया था और बहुत भीड़ थी और उसी भीड़ में मैं फंस गया था। फिर बाद में मैं निकलना चाहता था, निकल नहीं पाता था। देखा मैंने इंदिरा जी को, सुना, और मेरे बगल में रामलीला वाली बाग थी। शायद मेरे जीवन में जो बचपन का जो सबसे खुशियों भरा
हम्म।
जो यादें हैं वो रामलीला मैदान था, वो रामलीला वाली बाग थी।
साठ के दशक की बात आप कर रहे हैं?
साठ में ये मैं साठ का मतलब पैंसठ सा मतलब सन साठ से पैंसठ के बीच की बात आप समझ लीजिए इसे।
हाँ हाँ हाँ। साठ की पैदाइश आपकी और पैंसठ की अब आप, ठीक।
पैंसठ पैंसठ अड़सठ उनहत्तर तक, चूँकि सत्तर तक मैं रहा।
हम्म।
तो उस बाग में रामलीला लगती थी और रामलीला लगती, कभी कभी नौटंकी भी होती थी।
हम्म।
तो एकदम बगल में था, यानी उधर अगर नगाड़ा बजता था जब या हारमोनियम बजता था तो हम अपना बोरा लेकर के भागते थे हम हम लोग वहाँ पर कि भाई वहाँ पर जल्दी जगह छेक लेनी है जो है वो।
हाँ हाँ।
तो वहीं पर दशहरे का मेला लगता था। मेला एक मेला लगता, मेले में बहुत सारी दुकानें लगती थी, खेल कूद होते थे, एक झूले वाला आता था, झूला झुलाता था, तो वो बड़ी रौनक थी। और खूब बच्चे वैसे भी जब बाग में ये सब नहीं होता था तो बाग खाली रहती थी, उसमें बच्चे कूद फांद करते थे, खेल कूद करते थे अपना। तो उस बाग की भी बड़ी, और उसी बाग में मुझे याद है कि मैं एक मीटिंग हुई, वो उसी मीटिंग में जगजीवन राम जी आए थे और केदारनाथ सिंह जो बहुत बड़े नेता थे, जमींदार थे, कांग्रेस पार्टी में मिनिस्टर भी हुए और बड़े आदमी थे।
हम्म हम्म। जी।
तो मैंने देखा कि उस मंच पर केदारनाथ सिंह आए और बाबू जगजीवन राम का पैर छूते हैं वो। तो बड़ी कानाफूसी थी, लेकिन मुझे अच्छा लगा कि भाई ये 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 तो जो जो अप्रत्याशित था वो हो रहा, जो नहीं होता था वो अब हमारे समय में या दुनिया बदल रही है, ये हो रहा है। जाहिर है तब इतनी दुनिया बदली नहीं थी, लेकिन वो बहुत एक वो मुझे दृश्य याद है कादीपुर का।
हम्म हम्म।
फिर मैंने चरण सिंह को देखा, एक दूसरी पार्टी की सभा हुई थी, वहाँ चौधरी चरण सिंह को देखा।
<laughs>
तो ये पाँच तक की पढ़ाई के भीतर ही हाँ ये सब मैंने देखा।
ये शब्द आप देख चुके थे। अच्छा, जब आपके विषय में मैं पढ़ रहा था तो पता लगा कि जैसे आपने बताया पिता तहसील में नौकरी करते थे और ऐसा कोई साहित्यिक माहौल था नहीं, कोई इस तरह की पुस्तकालय नहीं, कोई साहित्यिक माहौल नहीं। आमतौर पर जितनी संगत में बातचीत मेरी लेखकों से हुई है तो सबने एक चीज़ एक कॉमन निकल के आई कि हमारे यहाँ पुस्तकालय था, हम वहाँ जाते थे, उन्होंने हमारी दिशा बदल दी।
हम्म।
आपके साथ वो पुस्तकालय बहुत बाद में आता है, शुरुआत में वो सब चीज़ें नहीं आती हैं।
जी जी।
फिर उस दौरान आपका आ, किस तरीके से रुझान हो रहा था कि मैं कुछ पढ़ूं?
ये पढ़ने की दिशा में कोई रुझान नहीं था पाठशाला की पढ़ाई के अलावा।
हाँ।
न, हमने तो अखबार तक नहीं पढ़ा कक्षा पाँच तक।
हम्म।
और उसके बाद जब हम लोग आ गए, सुल्तानपुर आ गए, तो सुल्तानपुर में दाखिला हुआ।
हम्म।
गवर्नमेंट इंटर कॉलेज में मैं पढ़ता था, छठी से शुरुआत हुई पढ़ाई की। तो जिस घर में किराए का मकान लिया गया था तो नीचे नीचे मकान मालिक रहते थे, ऊपर वाले तल्ले पर हम लोग रहते थे। और वो एक टाइपिंग का स्कूल चलाते थे, मॉडर्न टाइप स्कूल या टाइपिंग स्कूल, ऐसे कुछ उसका नाम था जो है वो चलाते थे।
हम्म हम्म।
और उसमें उनके यहाँ अखबार आता था और वो बहुत ड्रिंक करते थे, तो रात को ड्रिंक करके आते थे, सवेरे देर तक सोते थे। तो मेरे घर में तो अखबार भी नहीं आता था और तब बहुत सारे घरों में अखबार नहीं आता था। तो मैं नीचे जा कर के, शुरुआत यहाँ से हुई, मैं अखबार पढ़ने लगा। मेरे घर में तो आता नहीं था, तो मैं नीचे जा कर के अखबार पढ़ने लगा और जब तक जगते थे तब तक अखबार मैं पढ़ चुकता था।
पढ़ लेता था।
तो मेरी माँ ने जब इसे कुछ दिन देखा तो मेरे पिता से कहा, जब इसकी इतनी रुचि है अखबार पढ़ने में तो इसको अखबार मंगाइए।
हम्म। हम्म।
अखबार घर में आने लगा फिर जो है। और मुझे याद है आठवीं में रहा हूँगा तब आठवीं में हाँ आठवीं में रहा हूँगा तो मैंने देखा कि मेरे क्लास में कुछ एक सिविल सर्जन का लड़का था, अरूप दास गुप्ता नाम था उसका, और एक आशीष मुखर्जी, वो शायद वहाँ के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी का बेटा था जो है वो।
हम्म। वाह।
तो वो दोनों नंदन पत्रिका पढ़ रहे थे।
हम्म।
तो मैंने कहा कि भाई मतलब जैसे मैं मैं भी पढ़ना चाहा तो मैं तो एक खड़ी बोली भी, मैं तो अवधि बोलने से सिलसिला मेरा शुरू हुआ था।
हाँ।
तो और वो लोग ज़ाहिर है भद्र लोग के थे।
हम्म। तब भी लेकिन वो उसी स्कूल में पढ़ रहे थे, ये अच्छी बात है।
हाँ नहीं पहले सब भाई ये तो एक अलग, मैंने इसको भी कहीं लिखा भी है कि मैं मैं कादीपुर की जिस पाठशाला में पढ़ता था तो वहाँ तहसील का सबसे बड़ा अधिकारी जो है तहसीलदार होता था।
हाँ। हम्म।
तहसीलदार का लड़का भी उसी टाट पट्टी पे पढ़ रहा है।
हम्म।
तो पहले इतना भेद नहीं था, शिक्षा के क्षेत्र में तो बिल्कुल भेद नहीं था।
हम्म।
अस्पताल लिमिटेड होते थे, अस्पताल में सबको सभी लोग जाते थे।
हम्म।
तो इस तरह से तो मैंने घर में आके माँ से कहा कि मुझे कुछ पैसे दे दो।
हम्म।
तो उसने कहा कि क्या करोगे? मैंने कहा मुझे एक पत्रिका खरीदनी है। ये <clears throat> कहा कौन पत्रिका? हमने कहा नंदन पत्रिका खरीदनी है। तो मैं जाके नंदन पत्रिका ले आया।
हम्म।
तो जीवन में पहली जिसे आप कहेंगे कि कोई पाठशाला के बाहर की कोई चीज़ पढ़ी तो नंदन पत्रिका पढ़ी जो है वो।
तब तो पढ़ के ही लगा होगा कि ये तो मैं भी लिख सकता हूँ।
नहीं, तब पढ़ा, केवल पढ़ा।
अच्छा।
और जहाँ तक लिखने का है वो तो बहुत ही ख़राब ट्रेनिंग मेरी थी। उसकी शुरुआत तो बहुत ही गड़बड़ तरीके से हुई। मतलब मेरे आसपास जो पढ़ते थे लोग वो सब जासूसी उपन्यास, इब्ने शफ़ी बी ए, कर्नल रंजीत, इन सब का पढ़ते थे, या गुलशन नंदा वगैरह का पढ़ते थे, रानू राजवंश का पढ़ते थे। तो मेरे मामा बड़े पढ़ाकू थे, तो वो तो पढ़ते रहते थे और खेत में उनका अनाज चोरी हो जाता था, लेकिन पढ़ते ही रहते थे वो नावल अपना जो है वो।
हम्म।
तो वो सब वातावरण था, कोई साहित्यिक वातावरण ऐसा हमारे आसपास के परिवेश में नहीं था।
नहीं था। आपको इतने अच्छे से अपने बचपन की ये स्मृतियाँ हैं, फिर आपने ये क्यों लिखा कि हम बचपन को क्या उसी तरह याद करते हैं जिस तरह किया जाना चाहिए?
हम्म।
आपको ये कहने की ज़रूरत क्यों पड़ी?
मुझे लगता है हम किसी भी चीज़ को हूबहू नहीं याद कर पाते हैं।
हम्म।
अगर आप ये बता रहे हैं मैंने लिखा है, तो उसी में वही उसी में मेरे ख्याल से ये भी मैंने लिखा है कि जैसे जो मेरा घर था कादीपुर में जहाँ हम लोग रहते थे, तो मुझे छत बहुत याद है, छत के एक एक वृत्तांत मुझे याद हैं, बहुत सारी चीज़ें याद हैं।
हम्म। हम्म।
ये सीढ़ियाँ कहाँ से गई थी, सीढ़ियाँ कैसी थी मुझे नहीं याद है।
हम्म।
मुझे कम, कमरा याद है, बरामदा नहीं याद है, आंगन याद है, अमरूद का एक पेड़ था, लेकिन गुसल खाना नहीं याद है मुझे, दरवाज़ा कैसा था मुझे नहीं याद है। तो तो जब आप याद करते हो तो अब
ऐसा भी तो होता है अखिलेश जी कि हम उन्हीं चीज़ों को याद करना चाहते हैं जो चाहते हैं कि वो हमको याद आए, कई बार ये भी होता है।
नहीं, तब तो कोई प्रयास नहीं था कि उसे याद कर रखना है मुझे।
नहीं, बड़े होकर, जैसे आज मैं अपने बचपन को याद करूं और मैं याद करूं कि मेरे पास उस व्यक्ति की क्या स्मृतियां हैं, तो मैं केवल उसी व्यक्ति से जुड़ी हुई स्मृतियों को शायद मेरे जहन में वो उतरेंगी और मैं केवल वही बाहर निकाल के लेकर आऊँगा।
हाँ। नहीं, आपकी प्रक्रिया क्या है याद करने की?
हम्म।
अगर आप किसी को याद करते हैं, केवल उसको एक व्यक्ति के रूप में, एक केवल कुछ घटनाएं उसकी याद करते हैं, तो भिन्न तरीके से आपकी स्मृति जगेगी।
ठीक।
लेकिन उसको आप एक जीवन के रूप में अगर याद करते हैं तो उस समय फिर उसका समाज, उसके लोग, और उसी प्रक्रिया में जैसे हमने जो काम किया इस दिशा में, तो अगर मैं किसी पर लिख रहा हूँ तो मैं अपने को भी याद कर रहा हूँ, मैं अपने को भी रच लेता हूँ, मैं अपने को भी डिस्कवर करता हूँ।
हम्म। हम्म।
जैसे आप मान लीजिए मुझे कहीं मिले, तो मैं अगर याद करूँगा कि आप कहाँ मिले, तो जब आप जगेंगे तो मैं, मेरा भी जो मैं अपने को भूल चुका हूँ, मैं भी अपने को याद कर लूँगा जो है वो।
हम्म।
तो याद एक कॉम्प्लेक्स चीज़ है।
आप बार बार स्मृतियों में क्यों जाना चाहते हैं? आप वह जो यथार्थ में भी गए, आप Aks में भी गए, तो वो बार बार ऐसा क्या है जो आपको पीछे ले जाता है?
ये जाना नहीं है स्मृतियों में, ये कुछ चीज़ों को याद करना है।
हम्म।
जैसे आप अगर कि दरअसल अगर मान लीजिए आप लेखन ही करते हैं तो कोई भी वर्तमान अगले ही क्षण स्मृति बन जाता है। वर्तमान तो बस केवल घटता है, आपकी चेतना पर उसका अस्तित्व कोई, आपकी चेतना में आपके भीतर कुछ कुछ भी वर्तमान नहीं रहता है।
हम्म।
अभी कल जो हुआ था वर्तमान था, आज वो अगर आज वो स्मृति बन चुका है या विस्मृति बन चुका, बहुत सारी चीज़ें विस्मरण हो जाती हैं।
हम्म।
तो एक लेखक का तो तरीका ही यही होता है कि वो स्मृतियों को ही उठाता है।
हम्म।
जैसे अगर कोई घटना मान लीजिए किसी किरदार के बारे में मैं लिख रहा हूँ, कोई किरदार मेरा रच रहा हूँ, तो मैं उसको लिखूँगा तो ऐसा थोड़ा है उसका, अगर मैं वर्तमान यथार्थ लिख रहा हूँ तो मैं उसके अतीत में नहीं जाऊँगा। तो अतीत में जान जैसे ही आप प्रवेश करते हो तमाम सारे उसके आपको जाना पड़ेगा स्मृतियों में। ये किसी भी लेखक का तो काम ही बगैर स्मृति के चल नहीं सकता है। ये लेखन भी क्या है, किसी भी सृजन का जो पूरा विश्व है किसी भी कला में, वो मुझे लगता है वो तो एक स्मृतियों का ही जागरण है।
ठीक, ये बताएं अखिलेश जी, जब मान लीजिए आप स्मृति में गए तो क्या वहाँ पर किसी तरीके का दबाव भी होता है एक लेखक के ऊपर, और जब आप उसको यथार्थ के साथ मिलाते हैं तब वहाँ पर वो स्मृतियाँ किस तरह से संप्रेषित हो पाती हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि जिस तरह वर्तमान हमारा, जैसे अगर यथार्थ को आप केवल वर्तमान तक बहुत सारे लोग सीमित कर देते हैं, लेकिन जिस वर्तमान में या जिस यथार्थ में इतिहास नहीं होगा या स्मृति नहीं होगी या बीता हुआ नहीं शामिल होगा और इसी के साथ भविष्य की दृष्टि नहीं होगी, वो कंप्लीट नहीं हो सकता है।
हम्म हम्म।
हो सकता है कुछ लेखक हों जो सोचते हों कि केवल जो इस क्षण घट रहा है जो, तो उनके लेखन में बहुत तात्कालिकता आपको दिखाई देगी, संवेदना, संवेदनशीलता और एक साहित्यिक मूल्य उसका मुझे नहीं लगता कि उतना होगा।
हम्म हम्म।
वही रचना महत्वपूर्ण बन सकती है मेरे नज़रिए से, जिसमें एक स्मृतियों का भी लोक हो या एक इतिहास या अतीत, जो भी आप माने, जब तक उससे आप खुराक नहीं ग्रहण करोगे और भविष्य की दृष्टि आपके पास नहीं होगी, तब तक वो रचना केवल वर्तमान से या केवल यथार्थ से कोई रचना नहीं बन सकती है।
संस्मरण लिखते हुए किस तरह के लेखकीय रसायन की ज़रूरत पड़ती है?
जो किसी भी, मैंने इसकी Aks किताब की जो पहला अध्याय है उसमें मैंने यही सवाल उठाया है कि ये बात डिस्कस की है मैंने कि जैसे आप आख्यान लिखते हैं, बल्कि और मैं थोड़ा सा,
हम्म हम्म। ये आप ही का शब्द है, लेखकीय रसायन, मैंने वही लिया है।
हाँ जी जी, तो मैं अगर और थोड़ा आपको स्पष्ट करूं कि मैंने एक जगह ये भी लिखा है कि एक लेखक की जो मुख्य प्रतिज्ञा होती है, एक बतौर अफसाना निगार मेरी जो जद्दोजहद होती है कि मैं ये यथार्थ को कल्पना जैसा सुंदर बना करके लिख सकूं और कल्पना को मैं यथार्थ जैसा रच सकूं जो है वो।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। ये तो कठिन होता होगा क्योंकि अनुपात का बड़ा ध्यान रखना पड़ता होगा।
नहीं, कोई तो इसमें जाहिर है कि रचना प्रक्रिया या लिखना जो है बहुत आत्यंतिक उसकी तरीके चलते रहते हैं उसमें। कई बार लेखक को पता रहता है, कई बार नहीं पता रहता है, और ज़्यादातर उसको अगर वो बहुत तौल नाप करके करेगा तो मुझे नहीं लगता कि वो रचना बहुत अच्छी बन सकेगी जो है वो।
हम्म
लेकिन एक कोशिश होनी चाहिए, यानी यथार्थ को भी जब तक किसी भी दृश्य को थोड़ा दूर से आप नहीं देखोगे तब तक उसको सही ढंग से आप सुंदर तरीके से और गहराई के साथ आप नहीं, एक डेप्थ भी तो एक यथार्थ होता है, और उसके लिए ज़रूरी है कि आप थोड़ा दूर से देखें, बहुत करीब से आप कुछ किसी चीज़ को देखेंगे तो आप देख नहीं पाएंगे और वो सच्चाई नहीं आपको पता चलेगी जो है वो।
हम्म हम्म हम्म। फिर तो बाह्य जगत जो है उसके साथ आपके अंतर जगत का टकराव बहुत ज़्यादा होता होगा, जिसको मुक्तिबोध कहते हैं कि हाँ
हम्म। नहीं, मुक्तिबोध कहते हैं कि बाह्य का आभ्यंतरीकरण, और मुझे मैं, मेरे लिए तो वो एक जैसे कहते हैं कुछ मंत्र होते हैं कि भाई अगर आप वही और सिद्ध होते हैं, तो मुझे तो ये गांठ बांध करके मैं मुक्तिबोध के इस वाक्य को रचता हूँ।
हाँ, आभ्यंतरिक, हाँ हाँ, और फिर वो उस आभ्यंतरिक आभ्यंतर आभ्यंतर की तहों में जाकर फिर बाहर जगत तक जा।
फिर बाहर फिर बाहर, तो यही प्रक्रिया होती है जो है वो।
हाँ हाँ।
तो अब वो क्या बनता है, कैसे बनता है, ज़ाहिर है कि अगर सिद्धांत से ही हर चीज़ बन जाती तो हर कोई सिद्धांत को फॉलो करके लिखने लगता। और आ, आ, लेकिन कोई चीज़ होती है जो आपको आपका अभ्यास कहें या सध गया या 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 जो भी आप उसे माने, तो कोई एक,
और और क्या क्या रचना को रोचक बनाने के लिए क्या कभी कभी यथार्थ के साथ समझौता भी करना पड़ता है?
मुझे लगता है कि लेखक को तो अपना सच कहता है वो, और सच कहता है, और उसको अगर वो सोचेगा कि इसे रोचक बना दें, अच्छा साहब इसको ज़रा विचारधारा भी डाल दें इसमें, और ये अच्छा ये विमर्श, हाँ ये आ जाएगा तो बड़ी चर्चा हो जाएगी, तो ये आलोचक पसंद करें।
हम्म।
फिर उस गिरने की तो कोई सीढ़ियाँ असंख्य हैं, फिर तो आप एक एक के बाद, और वो बहुत ही यांत्रिक रचना होगी। अगर आपको एक सच्ची रचना, तो आपके सामने अपना सत्य, अपने दृश्य और अपनी स्मृति, और बस आपको ये होना चाहिए कि मुझे, और एक जिद, जिद मेरे तहत ये होती है कि जैसे कोई वाक्य मैं लिखता हूँ तो वहाँ से जिद शुरू होती है, या कोई विषय चुनता हूँ तो वहाँ से भी जिद शुरू होती है कि कि इसको जैसे कहा जा चुका है वैसे नहीं कहना है। और वो कोई ये नहीं कि बहुत है वो कि मुझे बड़ा मौलिक हो जाना है। मेरा मानना है कि जो बार बार कहा जा चुका होता है, जो वाक्य, जो तरीका, वो उसको आप भी उसी तरह कहेंगे तो उसमें अर्थ प्रकट करने की क्षमता मध्यम हो जाती है, वो बंजर हो जाती है अर्थ की दृष्टि से।
हम्म। नहीं, ये ये मैंने देखा कहानियाँ पढ़ते हुए कि जो बात पुराने एक चलता हुआ जो मुहावरा होता है जिससे हम रोज़ दो चार होते रहते हैं, वो बात उस मुहावरे में कही जा सकती है, लेकिन वो फिर लेखक कैसा, अगर उसी मुहावरे में वही बात कह दी जाए तो आप उसको नए ढंग से कैसे कहें, ये आपके यहाँ देखने को मिलता है।
जी।
उस के नएपन के लिए किस तरीके से मतलब भाषाई प्रक्रिया से फिर आप गुजरते हैं? मान लीजिए ये पेन है, मैं जान रहा हूँ कि ये पेन है और सब लोग बोलते हैं ये पेन है, लेकिन आप इसको पेन नहीं कहेंगे और इसको कई दृष्टि से समझाएंगे, शायद भाषा में नयापन ला के बोलेंगे कि ये कुछ लिखने वाला जो भी आप कहेंगे, तो उस दौरान उसकी खोज कैसे करते हैं कि कैसे मैं इस दृश्य को नए तरीके से कहूँ?
जी। मेरे लिए एक ही तरीका है, आप पूछ रहे हैं तो मैं भी सोच रहा हूँ कि क्या करता हूँ, चूँकि मैं कोई सचेत रूप से ऐसा नहीं करता, लेकिन मुझे लगता है कि अगर कोई तरीका ऐसा होगा मेरे भीतर तो वो यही होगा कि यथार्थ की पुनर्रचना।
हम्म। हम्म।
मुझे यथार्थ को लिपिबद्ध करने में कोई आनंद नहीं आता है।
हम्म
मैं हमेशा, मेरी कोशिश होती है कि यथार्थ की एक पुनर्रचना हो।
हम्म हम्म।
जीवन जैसा जो कोई अनुभव जैसा आपको प्राप्त हो गया, कोई दृश्य जैसा आपने देख लिया, कोई किसी से सुन लिया, कोई वर्णन वृत्तांत जो है उसको ऐसा आपने लिपिबद्ध कर दिया, तो मुझे लगता है ये लेखन का काम, लेखक का काम नहीं होता है जहाँ हम्म तो एक लेखन जो जो अपने यथार्थ की, अपनी संवेदना की या किसी भी अपने अभिव्यक्ति की, जब तक आप अपने अनुभव की, जब तक आप पुनर्रचना नहीं करेंगे, और पुनर्रचना में फिर बगैर इमेजिनेशन के, बगैर कल्पना के, बगैर उसमें एक किसी एक तत्व से कभी श्रेष्ठ साहित्य नहीं बन सकता है।
नहीं होता है, ठीक बात है। हाँ।
कोई सोचे कि अगर पॉलिटिकली करेक्ट है कि वो कि केवल विचारधारा की शुद्धता से कोई श्रेष्ठ रचना बना देगा, मुझे लगता है नहीं बनेगी।
हम्म।
कोई केवल भाषा के गिमिक्स के जरिए या भाषा की अद्वितीयता के जरिए भी अगर कोई सोचता है कि वो श्रेष्ठ रचना बना देगा तो भ्रम में है। ऐसे कोई यथार्थ से सोचता है कि मैं केवल यथार्थ से ग्रेट नावल लिख दूंगा तो नहीं संभव है मेरे मेरी निगाह में जो है वो।
हम्म। हम्म हम्म।
तो एक अच्छी रचना बहुत सारे अच्छे तत्वों का, बहुत सारे ज़रूरी तत्वों का एक सहमेल, एक जुगलबंदी होती है। वो सब ठीक है कि कई बार लेखक प्रयास से उसे करता है, कई बार वो अनायास आ जाता है। क्योंकि अगर दो तत्वों का सहमेल होगा तो हो सकता है तीसरा अपने आप जनरेट हो जाए जो है वो।
ठीक बात है, वो होता ही है, थीसिस, एंटीथीसिस, सिंथेसिस, ये तो प्रक्रिया ही है।
जी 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 जी
थोड़ा सा वापस चलते हैं, ये तो बीच बीच में ये सारी बातें होंगी ही होंगी।
हम्म हम्म जी
इलाहाबाद विश्वविद्यालय की तरफ कैसे इलाहाबाद विश्वविद्यालय की तरफ जाना हुआ?
जी।
क्योंकि आप तो पढ़ने के लिए वहाँ तो संघर्ष कर रहे थे कि आगे कैसे पढ़ेंगे, और इलाहाबाद ने आपके जीवन को किस तरह से बदल दिया?
वो भी एक संयोग था।
हम्म।
संयोग ये था कि मैं इलाहाबाद, जिसे कहते हैं ना, पढ़ने में जब गया उसके पहले ही मैं इलाहाबाद से, इलाहाबाद के साहित्यिक माहौल में रवाना हो गया। मैं बीए प्रथम वर्ष का विद्यार्थी था, सुल्तानपुर में गणपत सहाय डिग्री कॉलेज था, वहीं पढ़ता था। उसमें मेरे टीचर हिंदी के कहानीकार भी थे और लेखक थे, और पत्रिका एक बहुत पहले निकालते थे, निष्कर्ष नाम की।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि हम लोगों ने कहा नहीं सर फिर निकालिए, अब हम लोग आ गए हैं, लेखक हैं और इच्छा थी कि वही निकले।
तब तक तो आपकी कहानी छप चुकी थी।
नहीं, हाँ नहीं, हाँ इलाहाबाद जब मैं गया तो तो कई कहानियाँ मेरी सारिका में दो तीन कहानियाँ छप चुकी थी।
इलाहाबाद तक तो छप चुकी थी एक, तब तो छप चुकी थी। बड़ा वो रहा होगा मन में कि अरे मैं तो लेखक हूँ।
नहीं नहीं, लेकिन वो मैं तो बता रहा, मैं जब बीए फर्स्ट ईयर में था तभी मैं इलाहाबाद चला। वो पत्रिका छपवाने गिरीश जी कालिया जी के प्रेस में गए और बीए फर्स्ट ईयर का मैं स्टूडेंट था, तो गिरीश जी ने बड़ी मेरी तारीफ़ वारीफ की और कालिया जी ने कहा कि कहा बहुत पढ़ता है, आपकी भी सब पढ़ी है, अब बिना जाने बूझे वो कह दिए।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो थोड़ी बहुत चर्चा हुई थी, लेकिन कुछ ज़्यादा ही बखान कर दिया। कालिया जी ने पूछा अच्छा बताओ मेरी कौन सी कहानी पढ़ी है?
हाँ।
तो संयोग की बात है, मैं उनकी बहुत सारी कहानियाँ पढ़ चुका था तब तक।
हम्म।
तो फिर वहीं उन्हीं के यहाँ अमरकांत जी से, मार्कंडे जी से, बहुत सारे लेखकों से मेरा परिचय बी ए फर्स्ट ईयर में ही हो गया। तो आता जाता रहता था और एमए करने, और एमए क्यों गया पढ़ने में, मैं के एन आई गणपत सहाय के बाद वहाँ एमए नहीं था, तो मैं कमला नेहरू इंस्टीट्यूट, जिन केदारनाथ सिंह का जिनका जिक्र किया है, उन्होंने ये कॉलेज खुलवाया था, वहाँ हिंदी से एमए करने लगा और फर्स्ट ईयर में था।
हम्म। हम्म।
और जब एग्ज़ाम आया तो अजीब वहाँ दृश्य था कि सब चाकू रख करके कॉपी लिख रहे थे अपनी <laughs> किताब किताब खोल करके जो है वो सब नकल करते हुए।
हाँ। हाँ।
और सीन यहाँ तक आगे बढ़ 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 गया था कि जैसे जिसको पेपर देना है वो बैठता नहीं था टेबल पर, जिसकी लिपि अच्छी होती थी वो कॉपी लिखता था, दो तीन उसके असिस्टेंट होते थे जो किताबों से जवाब ढूंढते थे और लिखने, और जिसका जो भी परीक्षार्थी होता था वो समोसा चाय बन मक्खन वगैरह का इंतजाम करता था।
हम्म। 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 हाँ।
तो वो रिजल्ट आया तो पूरा जिसे कहते हैं पूरा पूरा वो विधेय मेरे ख्याल से बोलते हैं, वो उस तरह हो गया।
हाँ।
अब ये साल खराब हो गया, तो ये हुआ कि अब क्या करेंगे हम, अब तो एक साल बर्बाद हो गया।
हाँ। हम्म।
तो अचानक किसी ने बताया कि अरे इलाहाबाद विश्वविद्यालय में तो दो साल लेट, एक साल लेट चल रहा है सेशन, तो वहाँ अभी चले जाओ तो हो, हो सकता है एडमिशन हो जाए तुम्हारा।
हाँ।
तो ये साल बचाने के चक्कर में मैं इलाहाबाद चला गया।
हम्म।
वहाँ एडमिशन क्लोज हो चुका था लगभग।
हम्म।
तो हमारे गांव के देवी प्रसाद त्रिपाठी, उन पर मैंने संस्मरण भी लिखा है, तो उन्होंने कोशिश करा और मेरा दाखिला हो गया।
हाँ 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 हाँ।
फिर तो चल निकला वहाँ जीवन।
इलाहाबाद का जो माहौल था उस समय, मतलब वो तो एक गढ़ था जहाँ से सब कुछ चीज़ें, मतलब समझिए जहाँ शुरू हो रही हैं वहीं ख़त्म वहीं पर होंगी, वो इस तरीके की भूमि उस समय थी।
जी जी
तमाम जितने साहित्यकारों के आप नाम लें सब इलाहाबाद एकदम गढ़ था।
जी जी।
कोई किस्सा मत सुनाइए उस दौर का जो आपको लगता है कि भाई बड़ा दिलचस्प था, क्योंकि मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ। Aks में तो आपने बाकायदा इन सब चीज़ों का जिक्र किया ही है, लेकिन फिर भी कुछ छूटा हो और जिसमें ना हो।
मुझे लगता है किस्से से ज़्यादा मैं उसका जो मुख्य चरित्र जो इलाहाबाद के साहित्यिक परिवेश का था, मैं एक दो बातें उसके बारे में बताना चाहूँगा।
हाँ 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 हाँ। ज़रूर।
पहली बात तो वो शायद लिखा भी है मैंने कि उसको दे, दे, कोई देवता बनना चाहता था तुरंत वो इंसान बना देता था वो इलाहाबाद जो है।
हम्म।
कोई आदमी अगर बहुत गंभीर बात कर रहा है, बहुत दार्शनिक मुद्रा में, अगर मुद्रा उसकी दार्शनिक है, गंभीरता से कोई परहेज नहीं था इलाहाबाद को, लेकिन अगर मुद्रा अगर मुद्रा कोई ऐसी बना रहा है दार्शनिक, ये अपने को शो कर रहा है कि मैं लेखक हूँ, मैं चिंतक हूँ, तो इलाहाबाद बड़ी उसकी टांग खिंचाई करता था जो है।
हम्म।
और एक संयुक्त तो, परिवार जैसा था इलाहाबाद का साहित्यिक समाज कि एक एक को मतलब तब टेलीफोन का भी युग नहीं था, लैंडलाइन दो तीन लेखकों के यहाँ होती थी, लेकिन ए, एक एक कोई बात उड़ाता था और अगले दिन वो अतिरंजित होकर के वो पूरे शहर में फैल जाती थी जो है वो।
हम्म। हम्म।
और जैसे डीपी त्रिपाठी ने अपने यहाँ एक पार्टी करी थी जो है वो, तो उसमें मार्कंडेय जी थे, नीलकांत जी थे, सर डॉक्टर सत्यप्रकाश मिश्र थे, सर बहुत सारे लेखक थे। और मुझे लगा कि मा, मा, मार्कंडेय जी थोड़ा जब निकले जब सब लोग रात में, तो मुझे लगा मार्कंडेय जी को चलने में मतलब जैसे होता है थोड़ी लड़खड़ाहट थी, और वहाँ निकली तो रास्ते में बाईं, आज भी वो सीपीएम का दफ्तर है वो वो जगह जिसमें डीपीटी है, तब भी दफ्तर था वहाँ पर, तो बगल में एक गड्ढा जैसा हाथा जैसा था वो। तो मैंने सोचा कि कहीं मार्कंडेय जी लड़खड़ा के गिर न जाएं जो है वो। मैं एक तरह से बगल बगल चलने लगा कि कोई ऐसी बात होगी तो पकड़ लूँगा, और वही हुआ, वो लड़खड़ाए और गिरने गिरने के हुए मैंने पकड़ा, संभाल लिया। अब अगले दिन ये अफवाह उड़ी वहाँ पर, एक अफवाह नवीसों अफवाह नवीसी वहाँ उसका एक मुख्य चरित्र था।
हाँ।
ये अफवाह उड़ी कि जब मार्कंडेय जी निकले तो अखिलेश उनको गड्ढे में गिराने के लिए जो है वो हाँ कि उनके धीरे धीरे उनके बगल में चल रहा था, चुपके चुपके चल रहा था, और जैसे गड्ढा आया तो अखिलेश ने उनको धक्का दे दिया और गड्ढे में गिरा दिया। फिर उसके बाद दो चार दिन के भीतर ये अतिरंजित कहानी फैली कि जैसे मार्कंडेय जी गड्ढे से बाहर आने की कोशिश करते फिर वहीं पर तो ये याद है किसी के यहाँ मटियानी जी के बारे में तरह तरह की अफवाहें होती थी, जैसे वो कि खाते थे, ज़्यादा उनको खान पान का शौक था, तो ये था कि भाई इतना फल फूल खाते हैं कि उनके गाय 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 वगैरह जो है सब उनके घर के सामने जो है वो डेरा डाले रहती हैं कि अभी छिलका आएगा खा लेंगे हम, उसी से पेट भर लेंगे।
फिर वहीं गिरा देते। हम्म। हम्म।
तो थोड़ा अफवाह नवीसी बहुत थी, लेकिन मुफलिसी का अगर वैभव से बड़ा विरोध था। कोई लेखक यदि अच्छे कपड़े पहन रहा है, अच्छा जीवन जी रहा है, तो इलाहाबाद उसे पसंद नहीं करता था जो है, उसको अपनी संगत से काट देता था।
हम्म।
वहाँ के लड़के भी ऐसे थे जो विद्यार्थी थे, हवाई चप्पल, पतलून और सवेरे अपना बन मक्खन या चाय जलेबी का नाश्ता हो गया और अपना मस्त बड़ी बड़ी बहसें, बहुत बातें, बातचीत, दिन भर साहित्य, जीना मरना, ये सब होता था। और लोकतांत्रिकता थी। लोकतांत्रिकता ये थी कि बड़े से बड़े लेखक से नया लड़का भी भिड़ जाता था, वह भी अपनी रचना लेके पहुंच जाता था, सुनिए, और सुनते थे, न फोन न कुछ। भैरव प्रसाद गुप्त बहुत सीनियर थे, लेकिन हम लोगों से एकदम जैसे दोस्त की तरह बात करते थे।
आत्मकेंद्रित भी था इलाहाबाद क्या?
नहीं, आत्मकेंद्रित नहीं था आत्म, लेकिन थोड़ा अभिमान तो था उसे, अपने ठसक थी इलाहाबाद में।
हम्म। वो तो आज भी है।
नहीं, आज ज़्यादा लोग नहीं रह गए। अब आज जो ठसक है वो मुझे लगता है एक ठसक का अनुकरण है, वो ओरिजिनल नहीं है। क्योंकि अगर अमरकांत जी में स्वाभिमान था या मार्कंडेय जी में ठसक थी तो बहुत तपे हुए लोग थे ये। भैरव प्रसाद गुप्त बहुत तपे हुए लोग थे, जीवन में बहुत सारी चीज़ों को ठुकराया, बहुत सारे अवसरों को छोड़ा, तो वो वो दूसरा था। लेकिन आज तो ये है कि भाई यहाँ ठसक थी तो हम भी उसी परंपरा में हैं, हम भी ठसक दिखलाते हैं।
एक कहावत है ना कि आप इलाहाबाद से बाहर आ सकते हैं, लेकिन इलाहाबाद आपके भीतर से बाहर कभी नहीं आ सकता।
लेकिन मेरा मानना है, मैं आज आपसे ये बात कह रहा हूँ कि लगभग हर लेखक को जो वहाँ पर है, अगर उसने बाहर से फिर बाद में नहीं जुड़ा तो इलाहाबाद आपको एक व्यक्तित्व देता है, एक हिम्मत देता है, दुनिया को समझने की आंख प्रदान करता है। लेकिन अगर आप उससे बाहर नहीं निकलते हो तो आपको बहुत सीमित भी कर देता है वो। फिर फिर एक सीमा, चूँकि जो एक परंपरा थी कि यथार्थवाद की जो परंपरा थी कि मैंने कहा ना दृश्य में ही रचना होती है।
क्या आप इसीलिए बाहर निकले वहाँ से?
नहीं, मैं तो बाहर सब सहयोग, इलाहाबाद जिसे कहते हैं सही वक्त या गलत वक्त, चूँकि जब निकला तो मैं बहुत दुखी था।
हम्म। हम्म।
और मुझे याद है लीडर प्रेस के पास की जगह थी, मैं शेखर जोशी जी के यहाँ से मिल कर के आ रहा था और वो आखिरी संध्या थी कि मुझे लखनऊ आके ज्वाइन करना था, तो मैं रोया, जिसे कहते हैं कि, और हिचकियाँ मुझे मुझे याद है कि रात हो गई थी, मुझे हिचकियाँ जैसी आई जब मैं इलाहाबाद छोड़ रहा था, इतना रोया।
हम्म।
लेकिन आया जब मैं यहाँ और एक साल रहा, कुंवर नारायण जी से, श्रीलाल जी से, और भी जो दोस्त लोग, मतलब सीनियर राइटर दोस्त लोग बने, तो बहुत मुझे लगा कि एक ऐसे भी साहित्य को देखा जा, जाना चाहिए, ऐसे भी तरीका होता है, यानी जो भीतर उसके बिटवीन द लाइंस पढ़ने की जो बात है, जो यथार्थ को दूसरे तरीके से डील करने की बात है, वो बहुत सारी तालीम, ऐसा नहीं कि कोई प्रशिक्षणशाला थी यहाँ, लेकिन आप लोगों की संगत में ही सीखते सीखते हैं।
हम्म। इसी में Aks में एक जगह एक जिक्र है, ये कौन है, आपने इनका नाम नहीं लिखा।
क्या?
जैसे एक प्रसिद्ध कथाकार जिनकी जिनका आलोचना के क्षेत्र में उल्लेखनीय काम है, का विश्वविद्यालय की अपनी सहधर्मी से प्रेम प्रसंग चर्चा में था। उनके बारे में ये नहीं कहा जाता था कि वह प्रेम में है, बल्कि इलाहाबाद में लेखक बताते हैं कि वो नौकर की तरह बाहर सहधर्मी के घर की लॉबी में बैठे रहते थे।
आलोचक हैं कि कथाकार हैं?
प्रसिद्ध कथाकार जिनका आलोचना के क्षेत्र में भी उल्लेखनीय काम है।
अब ये मैं जब जाहिर है कि जिक्र नहीं किया तो किसी वजह से नहीं किया होगा,
थोड़ा सा,
और उनका बहुत सम्मान है मेरे मन में, मेरे गुरु रहे हैं तो, लेकिन इलाहाबाद में हर कोई जानता है,
हाँ, समझ तो मैं भी गया हूँ, लेकिन मुझे लगा आप शायद यहाँ बोल दें। <laughs>
बहुत इज्जत है, बहुत सीखा है उनसे।
नहीं नहीं, किस व्यक्ति से इलाहाबाद में रहते हुए आपने सबसे ज़्यादा सीखा जो आज तक आपके साथ में है?
बिना बिना सिखाए जो सीखा वो कालिया दंपति के यहाँ सीखा। उनके यहाँ कोई सिखाने को तो मतलब सिखा, आप कहीं सिखाइए तो कालिया जी उसको ठहाके में उड़ा देंगे, उड़ा देते, तो वो इसके। लेकिन जैसे कहते हैं एक्चुअल, मतलब जिसे सुन करके, उनकी बातें सुन करके बहुत कुछ सीखा हो मैंने, और न केवल बातों से बल्कि उनके लेखन का भी मेरे मेरे लिए बड़ा मूल्य है।
हम्म। हम्म।
वो अमरकांत जी थे। मुझे लगता है अमरकांत जी के सोहबत में आने से या जो भी उनके साथ समय बीता, बहुत कुछ सीखा मैंने जो है वो कहानी के बारे में ख़ास तौर पर, और जीवन के बारे में, एक जीवन की जो गरिमा होती है वो उनमें बहुत थी।
हम्म। हाँ।
एक व्यक्तित्व का कैसे विकास होना चाहिए, कहीं कैसे अपने को उच्चतर बनाना चाहिए, ये सब बहुत कुछ सिखाया उन्होंने। अपने जीवन से भी सिखाया और अपने लेखन से भी सिखाया और अपनी वक्तृता से भी सिखाया उन्होंने।
ठीक। सतहत्तर में आदमी नहीं टूटता छपी आपकी, उसके बाद नवासी में मुक्ति आई, फिर शापग्रस्त आई, फिर अंधेरा आई 2006 में।
नवासी
ये आपके चार बड़े कहानी संग्रह, उसके बाद संपूर्ण कहानियाँ और Aks और तमाम काम जो बाद में आया वो तो है ही।
जी।
आ, आप हमेशा बोलते हैं कि पहला कहानी संग्रह जो है मेरा, है ना, उसको आपके रचनात्मक कहानी यात्रा में शामिल ना किया जाए या उस पर उस तरह से बात ना की जाए, ऐसा क्यों है?
ऐसा इसलिए है कि वो जब मैं एमए फर्स्ट ईयर में था
हम्म।
तभी वो छप गई, तो और उसमें बीए फर्स्ट ईयर से
हाँ।
जो कहानियाँ शुरू की थी तीन साल के भीतर वो कहानियाँ थी। और बाद में मुझे बड़ी ख़राब लगती थी, मैं तो छुपाता रहा उसे, और लेकिन और शायद मैं आज आज भी आपको भी ना पता चलता उसके बारे में, उन कहानियों के बारे में मैं छुपाए रखता।
हम्म।
लेकिन फिर बाद में जब बड़ा हो गया, काम वाम थोड़ा हो गया, तो बहुत सारे शोध के छात्र जो होते, शोधार्थी हैं, वो काम कर रहे थे। अब वो कहें वो किताब मिल नहीं रही है, और हमारे गाइड कह रहे हैं कि जब तक वो उस किताब का तुम नहीं दोगे तब तक तो पीएचडी ही पूरी नहीं मानी जाएगी, भाई आपको उसका देना पड़ेगा।
हाँ।
तो फिर उन्होंने मुझसे कहा, तो मुझे भी लगा कि भाई अगर ये मुश्किल है तो मेरी वजह से किसी को क्यों दिक्कत हो, भाई मेरे ऊपर काम कर रहे हैं बेचारे, मुझे प्रेम करते हैं, सम्मान करते हैं, तभी काम कर रहे हैं, तो ये तो इनका अध्ययन ही समस्याग्रस्त हो जाएगा, मुश्किल में पड़ जाएगा।
हम्म।
तब मैंने वो किताब दोबारा छपवाई, वो तो आउट ऑफ प्रिंट हो चुकी थी किताब जो है वो, तो दोबारा छपवाई। तो वो उसमें बड़ी मतलब मुझे पसंद नहीं थी वो कहानी।
आज उन्हें बदलना चाहें तो बदलने की इच्छा होती है, मतलब उसमें कुछ संशोधन करना चाहें तो उन कहानियों में।
नहीं नहीं, वो वो कोई कच्ची कहानियाँ थी, हर नज़रिए से कच्ची थी। और जो फैशन था उस समय कि एक बड़ी नारेबाजी की कहानियाँ थी हैं उसमें।
हम्म। हम्म। बेरोजगारी है उनमें तो आपके है ही, मतलब संपूर्ण
बेरोजगारी तो हाँ हाँ अभी भी बेरोजगार हूँ, हाँ, अभी भी बेरोजगार हूँ, ऐसा क्या है, तो बेरोजगारी तो
है। नहीं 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 नहीं, बेरोजगारी हमेशा थोड़ी रही। आप उसमें कितना आपने रचा, फ्रीलांसिंग तो आपने हमेशा की ही।
हाँ, नहीं नहीं वो तो ठीक है, लेकिन एक जिसे कहते हैं कि भाई एक निश्चित निश्चिंत हो जाएं आप जो है कि भाई ऐसा जीवन नहीं रहा मेरा कभी।
हाँ, तब क्या पता इस तरह से लेखन ना कर पाते।
अब ऐसा नहीं, जो लोग निश्चिंत हो रहे वो भी तो अच्छा लेखन किए, ऐसा नहीं है कि अनिश्चितता ही अच्छा लेखन कराती।
हम्म।
लेकिन ये अंजुम जी ये सच है कि मुझे कभी भी अपना जो एक अनिश्चितता का जो जीवन रहा या जो संघर्ष रहा, अगर मान लीजिए कोई एक कल्पना करिए कि फिर ऐसे ही कोई वरदान पूछे कि भाई आप कैसा जीवन चाहोगे, मैं कहूँगा मैं ऐसा ही जीवन फिर चाहूँ, मैं फिर ऐसा ही चाहूँगा जो है वो।
वाह।
उस इसलिए कि उसका जो स्वाद स्वाधीनता मुझे मिली, आज़ादी मुझे बड़ी प्रिय थी। तो शायद मैं कहीं नौकरी करता या, या उसी ढर्रे पर चल पड़ता तो दस से पाँच बस डांट भी देता, कुछ भी हो, तो फिर आज़ादी नहीं रहती। और रही बात कष्ट की, कष्ट मुझे बड़ा प्रिय है। मुझे अगर आप अपार सुख
हम्म।
कहें कि आप उसमें आप भेज दें जिसमें बड़ा वैभव हो, बड़ा सुख हो, शायद मैं उसे भाग खड़ा होऊंगा उसे।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर तकलीफ़ मिलती रहे तो मुझे थोड़ी पसंद भी है। मैं कई बार चयन भी कर लेता हूँ कि थोड़ा कष्टप्रद जीवन हो।
अखिलेश जी, चिट्ठी कहानी की तरफ आता हूँ। एक ऐसी कहानी जो आपके नाम के साथ जुड़ गई, हर किसी को वो कहानी पता है और सबने वो कहानी पढ़ी है, लगभग सबने पढ़ी है। जब बोलते हैं अखिलेश तो लोग बोलते हैं चिट्ठी। तब तक Nirvasan नहीं आया था, तब तक तो कम से कम ये था ही कुछ कहानियों में एक कहानी चिट्ठी।
हम्म हम्म जी।
क्या इसकी रचना प्रक्रिया रही और क्यों लगा कि ये कहानी आपको लिखनी चाहिए? क्या उस दौर की राजनीति आपसे ये कहानी लिखवाने को बाध्य कर रही थी?
देखिए, चिट्ठी कहानी को लेकर के मैं एक मैंने लेख भी लिखा था।
हम्म, हम्म,
मुझे लगता है कि ये तहलका में लिखा था मैंने, जब उसके 25 साल पूरे हुए थे तो उस कहानी को छपे, तो संयोग से उन्होंने कहा तो मैंने लिखा था उस कहानी पर।
हम्म,
तो मेरी उसके पहले की कहानियाँ जो मुक्ति है या और भी कहानियाँ जो हैं वो उस दौर की है जब मैं खुद एक बेरोज़गार बेरोज़गारी का दंश जो है वो झेल रहा था।
हम्म,
लेकिन चिट्ठी कहानी जो है वो जब मुझे नौकरी मिल गई, बहुत अच्छी नहीं लेकिन मिल गई कमोबेश नौकरी, काम करने लगा मैं, तब मैंने लिखी उसे। और जो बहुत दुख था, यातना थी, और जब नौकरी करने लगा तो फिर एक दूसरी तरह का असंतोष, दूसरी तरह का क्षोभ मेरे भीतर पैदा हुआ।
हम्म,
तो वो कहानी दरअसल बेरोज़गार उसमें किरदार हैं, लेकिन मूलतः जो वो थी, फिर बाद में मैंने दूसरे रूप में वो कई जगह इस्तेमाल किया कि जब अंतिम पंक्ति है कि जब कोई सुखी होगा तो अपने दोस्तों को चिट्ठी लिखेगा,
हम्म। लेकिन कोई चिट्ठी नहीं आती।
कोई चिट्ठी नहीं है। तो ऐसा नहीं कि उसमें किसी को नौकरी नहीं मिली होगी।
हम्म,
एक कल्पना करिए भाई, अगर वो पांच सात दोस्त हैं तो ऐसा तो है नहीं कि उसमें किसी को ना जीवन भर ऐसे ही रहे होंगे वो।
ठीक बात।
तो मूलतः ये कहानी सुख जो मेकिंग थी हम लोगों की जनरेशन की, जि, जि, जिस विचार से हम लोग, विचारधारा से या जिस वैचारिकी से, जिस संघर्ष से, जिस आंदोलन धर्मिता से जो जो निर्मित हुई थी, उसमें ये था ना यहाँ यहाँ न यहाँ संतुष्ट हो पाते थे ना वहाँ संतुष्ट हो पाते थे जो है वो।
हम्म,
तो सुखी न होना, यानी अगर उस उसको जोड़ दे, उस लेख में मैंने लिखा था कि इस कहानी को अगर शापग्रस्त के प्रमोद वर्मा से जोड़ करके आप देखिए तो उसके पास उसके पास तो सब है, एक मध्यवर्गीय जीवन है और घर में पैसे हैं, सब कुछ चल रहा है, ठीक ठाक नौकरी है, लेकिन वह भी कहता है कि सुखी नहीं।
ठीक बात।
असली उसकी वो कहता है मेरी मुश्किल क्या है, मैं सुखी नहीं हूँ।
हम्म।
तो ये जो सुखी न होने की थीम है जो है वो एक विकलता है, ये ये मुझे बहुत डिस्टर्ब कर, पहले भी करती थी, अभी करती है।
और इसीलिए आपके ज़्यादातर किरदार इसी तरह के आपको मिलते हैं जो कि विचलित रहते हैं, जिन संतोष कम रहता है, असंतोष उनमें ज़्यादा रहता है, परेशान रहते हैं।
जी जी, जैसे Nirvasan उपन्यास में चाचा का किरदार है, सब कुछ उसके पास है, मतलब ठीक है, जीवन उसका ठीक है, एक मध्यवर्गीय परिभाषा में एक बेटा है, एक बेटी है, पैसे कौड़ी नौकरी है उसके पास, लेकिन क्षुब्ध है वो।
क्या इसका कारण आपका निजी जीवन भी है कहीं पर?
नहीं, निजी जीवन में कोई ऐसा नहीं है। दरअसल मैंने कहा ना, वो मेकिंग ऐसी है कि जैसे अभी थोड़ी देर मैंने पहले कहा कि बहुत अगर सुख हो गया, बहुत व्यवस्था जीवन में हो गई, तो वो भी अप्रिय है, वो उतनी पसंद नहीं आती है। जो है, जो जो समाज है, जो लोग हैं, अगर कोई बहुत मीठा मीठा बोलने लगता है या कोई बहुत ज़्यादा सम्मानपूर्वक अलंकारिक भाषा में बात करने लगता है तो वह भी मुझे रुचता नहीं है। तो एक आप कह सकते हैं कि मेकिंग ऐसी है कि जिसमें बहुत ज़्यादा यथार्थ, जैसे मैंने रचना प्रक्रिया के बारे में कहा कि बहुत, अगर बहुत कल्पना हो गई, बहुत यथार्थ हो गया, बहुत भाषा का जाल हो गया, तो मुझे वो चीज़ उतनी पसंद नहीं आती है।
हम्म हम्म।
तो आज का वक्त ऐसा है, पहले का वक्त भी ऐसा था कि अपने अपने असंतुष्ट होने के और दुखी होने की अपनी अपनी वजहें थीं।
ठीक है, ऊसर कहानी की तरफ आ रहा हूँ वापस।
जी
ऊसर की रचना प्रक्रिया के बारे में बताइए, क्योंकि आप ही के जनपद की कहानी है।
जी जी हाँ, मेरा एक, मैं तो सुल्तानपुर में था, इंटरमीडिएट में आपातकाल जब लगा था तो आपातकाल में मेरे बहुत सारे परिचित जो हैं वो नेता हो गए। और इंटरमीडिएट मतलब जब इंटरमीडिएट में था तब आपातकाल ख़त्म हुआ था, लेकिन तब तक बहुत सारे लोग हो गए थे नेता। तो मेरा बड़ा परिचय था, मेरे मेरे कई दोस्त भी हो गए थे। फिर जब उनसे, और बस अड्डा जो है जहाँ जो केंद्र था, जैसे वहाँ पर पत्रिकाएं मिलती थी, तो हम सब जाते थे वहाँ पत्रिकाएं खरीदने, और ख़रीदने की क्रय शक्ति इतनी थी नहीं हम लोगों के पास, तो मैं तो अक्सर वहाँ खन्ना जी की दुकान थी, तो कोशिश होती थी कि पत्रिकाएं वहीं खड़े खड़े पढ़ लें।
हम्म। हम्म।
और खन्ना, और बहुत सारे लोग पढ़ते थे, तो खन्ना जी बाकी लोगों को तो भगा देते, मैं भी भागने भागने लगा तो कहते थे नहीं तुम रुके रहो, क्योंकि उनको था कि ये अच्छे लिखने पढ़ने वाले लड़के हैं, तो वो पढ़ने देते थे हम लोगों को। और उसी बस अड्डे पर वो राजनीतिक गहमा गहमी का केंद्र था जो है वो।
माहौल रहता था। हम्म।
तो हमारे दोस्त लोग भी मिलते थे, फिर उनके परिचित से और परिचित होते चले गए, और वो संजय गांधी का क्षेत्र था।
हम्म।
मैं बताना ये चाहता हूँ कि सुल्तानपुर जनपद की जो दूसरी लोकसभा सीट थी वो अमेठी थी, तब हमारे ही जनपद का हिस्सा था अमेठी, तब स्वतंत्र जनपद नहीं हुआ था। और संजय गांधी का वो क्षेत्र था। तो लगभग एक पूरी हमारी पीढ़ी के पता नहीं कितने लोग वहाँ।
हम्म।
तो उसमें मेरा एक दोस्त था, मेरा क्लास फेलो था, विजय श्रीवास्तव नाम उसका था, है मतलब था क्या है मतलब, तो वो वो भी था।
हम्म। हम्म।
तो उससे मुझे मैं पूछता था कि कैसे खाते हो पीते हो कैसे रहते हो, तुम तो सवेरे चले आते हो तो दिन भर खाने का क्या जुगाड़ होता है।
हम्म।
तो उसने बहुत सारी बातें बताई। और उसके बाद फिर उसके बाद फिर क्या हुआ कि सीनियर लेवल पर भी जैसे आ, मैंने कई पॉलिटिशियन को मैंने जाना जो सुल्तानपुर के थे या उन, या उनके मार्फत दिल्ली के भी कुछ लोगों को जाना। तो वो तब राजीव गांधी आ गए, संजय गांधी से ये युवा शुरू हुए और फिर राजीव गांधी उनकी डेथ हो गई, फिर राजीव गांधी जो है वो उसके सांसद हो गए।
हम्म हम्म।
तो जब सांसद हो गए तो राजीव गांधी एक नए तरह का, यानी कंप्यूटर पे आपका बायोडाटा जाएगा और आपका टिकट ऐसे मिलेगा, सब उसमें चेक होगा, एक और आला कमान हाई कमान का आ गया कि अरुण नेहरू अरुण सिंह वगैरह थे, हाई कमान होता है। तो ये परंपरागत पॉलिटिक्स वाले इसको समझ ही नहीं पा रहे थे क्या है। तो वो वो सब मैंने उसमें लिखा था जो है।
कहानी के रूप में ढाल दिया। अच्छा, कहानी के प्लॉट कैसे खोज, मतलब क्या खोजने पड़ते हैं या फिर एक लेखक की दृष्टि इस तरीके की होती है कि वो जब देख रहा होता है तो उसे लगता है कि ये कहानी बन सकती है या ये कहानी का मेरा पात्र हो सकता है?
देखिए ऐसा है कि अलग अलग लेखकों का होता है। जैसे बहुत सारे लेखक आपको मिलेंगे जो कहेंगे कि हमने तो अपने हर पात्र को समाज से लिया, ये वास्तविक है। हाँ नहीं, मान लीजिए होते भी हों, हम उसका उनका खंडन नहीं कर रहे हैं, होते होंगे उनके तही।
जबकि ऐसा होता नहीं है।
या वो लोग कहेंगे एकदम सच्ची घटना है इस पर लिखा है, तो वो भी अच्छी रचनाएं भी लिखी गई होंगी उस पर, मैं उनको कमतर नहीं कर रहा हूँ।
हम्म।
लेकिन मेरे लिए जो है कि, कि एकदम जिसे कहते हैं सच, एकदम सच्ची, वो काम की चीज़ नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब तक मैं मतलब एक कहानी भी लिखूंगा तो जब तक उसमें कई कहानियां मैं मिला नहीं दूंगा। जो मान लीजिए एक सच्ची घटना मुझे पता भी है, तो लेकिन जब तक कई सच्ची घटनाओं की मैं मिक्सिंग नहीं कर लेता हूँ और जब तक उसमें कल्पना, माने उसकी पुनर्रचना के लिए आपको इमेजिनेशन के पास जाना पड़ेगा, कल्पना के पास जाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
पुनर्रचना तो बगैर कल्पना के संभव नहीं है। तो यथार्थ और कल्पना के मिश्रण से जो त, मैं मैं तैयार करने की को, कोश, कोशिश करता हूँ जो है वो।
कोशिश करते हैं, मतलब सच्चाई उसमें रहती है, रह तो वो रह मतलब आसपास सही लेंगे, जाहिर सी बात है।
हाँ हाँ सच। हम्म।
तब आपको यक्षगान की शुरुआत में ये लिखने की ज़रूरत क्यों पड़ी कि ये काल्पनिक कथा है, इसके चरित्र, स्थान, घटनाएं, मंतव्य सभी कुछ काल्पनिक है, उनका वास्तविक जीवन से कोई भी संबंध नहीं है।
हाँ हाँ तो वो
जबकि ऐसा नहीं है, उत्पीड़न की कथा काल्पनिक नहीं हो सकती है।
नहीं, काल्पनिक नहीं, वो तो एक सच्ची घटना पर थी।
हम्म।
और जो जो सच्ची सच्ची घटना पर
क्योंकि सरोज जैसे पात्र आपको मिल जाएंगे।
हाँ नहीं, सरोज जैसे ये एक उत्तर प्रदेश में एक प्रकरण हुआ भी था।
हाँ, फिर आपने ये क्यों लिखा इस?
ये एक होता है कि यादव जी संपादक थे तो उन्होंने कहानी बहुत पसंद की और कहा इसको छापते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर पता नहीं कैसे उनके यहाँ उनके कोई कानूनी सलाहकार थे, मेरे ख्याल से अरविंद जैन जी थे, तो उन्होंने उसको उनके दफ्तर जाते होते रहते थे, कुछ चर्चा किया होगा, तो यह यादव जी के दिमाग में खुद ही आया हो कि भाई इसको एक बार ज़रा पढ़वा लेते हैं, तो पढ़, पढ़वाया होगा, तो उन्होंने कहा होगा कि भाई ये तो केस हो हो सकता है, चूँकि ये सब चीज़ें कुछ इसमें काफ़ी चीज़ें घटित हुई हैं।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने ही कहा कि भाई इसमें कोई कैसे रास्ता निकाला जाए, तो उन्हीं का आइडिया था कि ये नहीं नहीं, ये क्या आपत्ति है,
हम्म। आपको इस पे आपत्ति नहीं हुई थी? क्योंकि आपकी किसी और कहानी में कभी ये पढ़ने को नहीं मिला, और जबकि ये इतनी यथार्थ।
ये इसलिए थी, ये स, ये घटना थी एक उत्तर प्रदेश में घटित हुआ हुई थी घटना। एक लड़, एक आरोप एक एक पार्टी के बड़े नेता, एक बहुत दक्षिणपंथी संगठन के मुखिया थे वो, और उनके ऊपर एक बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यहाँ पर आरोप लगाया गया था, यहीं काफ़ी हाउस में, हजरतगंज के काफ़ी हाउस में, कि लड़की भी थी एक, और आरोप लगा कि ये रेप किया मेरा इतने दिनों तक जो है वो, और मैं वो उन सब चीज़ों से वाकिफ़ था।
हम्म। हम्म।
फिर संयोग की बात है कि मैं उन दिनों पत्रकारिता में था, रिपोर्टर था, संवाददाता।
हम्म। हम्म।
तो मुझे ये हुआ कि इसकी इसको कवर स्टोरी बनाना है। हमारी पत्रिका ने कहा कि इसकी कवर स्टोरी आप करिए, तो मैं गया और सारे उसके वकील से, उसका जो जीजा था जिसने केस राष्ट्रपति के यहाँ तक या गृह मंत्री के यहाँ तक पुटअप किया था, उससे मिला और आसपास के लोगों से बहुत मिला।
हम्म।
तो बहुत सा मतलब उसके गांव भी गया मैं लड़की के शहर में। फिर मैंने कानून की उ, उ, उस तरह के केसेस जो थे उनकी किताबें मैंने पढ़ी, हाई कोर्ट के वकीलों से भी बातचीत की, तो मैंने एक बड़ी स्टोरी मैंने करी थी। तो खैर तब कर दी थी कर दी थी मैंने वो, लेकिन बाद में फिर मुझे लगा, वो पाँच छः साल बाद मुझे लगा, मैंने कहा ना कि तुरंत कोई चीज़ नहीं बनती है, तो वो लेकिन हांट करती रही जो है चीज़, और मुझे लगा कि भाई वो कुछ नहीं अधूरा रह गया था उसमें।
हम्म।
अब वो अधूरा मेरा अनुभव ज्ञान नहीं था, वो सूचना नहीं था, उस अनुभव सूचना और ज्ञान के परिसर से बाहर कुछ ऐसा था जो मुझे लगता था कि वो रह गया। और उस प्रक्रिया में फिर मैंने इसे एक कहानी सत्तानवे में कहानी छपी थी, और वो घटना मुझे लगता है कि नब्बे के आसपास घटी थी, सात वर्ष बाद में।
हम्म। यानी एक एक तरीके से बहुत शोध आप पहले इस पे कर चुके थे। शोध नहीं था, वो तो स्टोरी थी, लेकिन वो शो आपका वो हिस्सा हो गया।
वो स्टोरी थी, वो पत्रकारी, वो हाँ वो पत्रकारिता थी। तो मैंने कहा मेरे लिए हमेशा कोई घटना या कोई वाकया जो है या कोई वृत्तांत जो है, अखबार की खबर भी हो सकती है, छोटी सी खबर हो सकती है, मैं उससे भी कहानी मैंने बनाई, लेकिन वो एक केवल फ्रेम होता है, उसमें जो भर भरना होता है फिर वो मेरी अपनी दुनिया होती है, फिर मैं उसमें अपने अनुभव लोक में जा सकता हूँ, अपनी स्मृतियों में जा सकता हूँ।
हम्म, वो हिस्सा हो गया इसका। हम्म। ठीक है। अच्छा। हाँ हाँ। और उस समय जब आप ये सारी चीज़ें भर रहे होते हैं, जैसे आपको एक फ्रेम मिल गया, अब इस फ्रेम में मुझे अखिलेश भी चाहिए, कैमरामैन भी चाहिए, अंजुम भी चाहिए, है ना, बाकी लोग भी चाहिए।
हम्म।
जब आप ये सब हम लोग को उसमें भरेंगे तो कहानी के हिसाब से भरेंगे, कहानी आप आगे ले जाते हैं या हम सब आगे ले जाएंगे फिर?
नहीं, जैसे मान लीजिए एक कहानी मैंने लिखी ग्रहण हमारी कहानी, तो मैंने अखबार में इतना ही पढ़ा।
हम्म। क्या बात है, मैं ग्रहण पर ही आने वाला था कि वो जो नायक बच्चा है उसका, आ, उसकी निर्मित कैसे हुई थी।
हाँ जी जी। हाँ, तो मैंने अखबार में एक खबर पढ़ी कि ऐसा ऐसी समस्या एक परिवार में थी और वो अब मुझे वो टाइम नहीं याद है, बारह साल या चौदह साल या सोलह साल बाद जो है या अठारह साल बाद उसका पिता जो है इलाज कराने लखनऊ के मेडिकल कॉलेज में आया था वो, और डॉक्टरों ने उसका मुफ्त इलाज किया, ऑपरेशन किया और और ऑपरेशन क्या था, उसको छोटा ऑपरेशन एक उस समय तत्काल एक कर दिया गया।
हम्म। हम्म।
अब एक जो मेजर ऑपरेशन होना था, यही अखबार की खबर थी, उसके लिए उसके पास पैसे ही नहीं थे।
हम्म।
हम्म तो खैर वो किसी तरह आया, डॉक्टरों ने पता चला तो वो प्रेस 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 कॉन्फ्रेंस किया और उसका ऑपरेशन ऑपरेशन किया और ठीक होके चला गया। तो ये खबर तो अचानक एक दिन मुझे जो वाक्य उसमें था
हम्म।
कि एक छोटा ऑपरेशन तो हो गया, लेकिन जो एक बड़ा ऑपरेशन होना था
हम्म।
उसको इग्नोर किया इस इस सोशल सिस्टम ने, इस इनजस्टिस की व्यवस्था ने जो है वो वो ऑपरेशन नहीं होने दिया, गरीबी ने नहीं होने दिया उस ऑपरेशन को।
हम्म।
तो बस अब उसका भाष्य मेरे दिमाग में ये था। अब मुझे मुझे लगा ये ये बड़ी तकलीफदेह स्थिति थी।
हम्म।
तो मुझे मैं कई चीज़ें मैंने रिलेट किया कि भाई ये जो मान लीजिए कि एक वंचित कम्युनिटी जो जिसे कहते हैं कि एक आरक्षण की व्यवस्था कर दी गई एक छोटा ऑपरेशन के, लेकिन जो एक बदलाव मुकम्मल चेंज होना चाहिए था।
हम्म।
एक जो बड़े ऑपरेशन की ज़रूरत थी इस वर्ण व्यवस्था को तोड़ने की, वो नहीं हो सका जो है वो। तो अब मेरे पास उतना फ्रेम था, मुझे मैं मैं तो मैं दे, दे, देखा भी नहीं उस आदमी को जो है। फिर मैंने भरा उसमें एक गांव का लोकेल, फिर कैसे उसका जीवन था, उसके पिता की एक कल्पना की कि वो रिक्शा चलाता था, कैसे कैसे क्या गाँव में, फिर कैसे वो सब, तो फिर पॉलिटिक्स भी उसमें आती है कि कैसे वो इलाज के लिए आता है, अपने जो वंचित तबके की नेता हैं उनके दरबार में आता है। तो फिर तो वो फिर मैंने इमेजिनेशन और तमाम सारी चीज़ों की गुत्थम गुत्था शुरू हो जाती है।
ठीक है। पेट हगना जैसा शब्द जब इस्तेमाल होता है तब ये दबाव नहीं रहता है कि समाज कैसे एक्सेप्ट करेगा, पहली चीज़ तो ये।
जी। हम्म।
दूसरा, क्या उसी के हिसाब से फिर कहानी की भाषा आगे बढ़ती है?
नहीं, आप देखेंगे कि वो बस वो जो शब्द आप बोल रहे हैं उसी कहानी की भाषा ऐसा नहीं कि पूरी की पूरी ऐसी है।
हम्म। नहीं, हाँ।
कहानी की भाषा तो आपको कई बार पोइटिक मिलेगी, ज़्यादातर जगह पर तो पोइटिक उसमें मिलेगी जो है वो।
हाँ, हाँ।
लेकिन अगर वो यथार्थ इतना विरूप है, आपको एक शब्द से तकलीफ हो रही है, आपको वो शब्द शब्द अभद्र लग रहा है, लेकिन जिसकी वो रियलिटी हो, जिसके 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 जीवन में वो तकलीफ हो, वो कष्ट हो, आप उसकी उस, उसके उससे आप पूछिए ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर उसके दुख को हमें लिखना है तो एक मर्यादित शब्द के, के, के चक्कर में हम उसको लिखने, उसकी कथा लिखने से हम क्यों उसको वंचित करें जो है वो।
हम्म, हम्म, हम्म। क्या भाषा की मर्यादा कहानीकार के भीतर होती है या उसको उसका ध्यान रखना चाहिए?
नहीं, भाषा मुझे लगता है कुछ भी अमर्यादित नहीं होता।
क्योंकि कुछ भी अमर्यादित नहीं होता और कुछ भी मर्यादित नहीं होता है। हाँ,
अगर आपकी भाषा लग रहा है कि, और कई बार तो मर्यादा तोड़ने से ही भाषा विकसित होती है।
सही बात है, बिल्कुल होती है।
और अगर मान लीजिए अगर न तोड़ते तो अब तो वही संस्कृतनिष्ठ भाषा चलती रहती जो छायावाद की भाषा थी या और पहले जो संस्कृत काव्य की भाषा थी।
हम्म। हम्म।
तो कई बार यथार्थ तोड़ता है, कई बार भाषा भी एक नए यथार्थ का welcome करती है जो है, उसके आने का रास्ता तैयार करती है।
क्योंकि भाषा के संबंध में आपका कहना है कि मैं कथ्य और शिल्प
हम्म।
पर ज़्यादा जोर नहीं देता, कथ्य आपके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है भाषा के बनिस्बत।
हाँ, मैंने ये कहा है और मैं यही सोचता भी हूँ कि कोई हर चीज़ की अपनी भूमिका है।
हम्म।
अगर आपके जीवन में पिता की भूमिका है तो माँ की भी है, भाई बंधु सबका।
हम्म।
आप, आप हम जो बनते हैं, जैसे हम एक मनुष्य हैं, मतलब एक मान लीजिए अखिलेश मैं हूँ, तो मैं अखिलेश कोई ऐसा थोड़े मैं स्वयंभू होकर के आ गया हूँ।
हम्म। हम्म।
मैं बहुत सारे लोगों का खून पसीना हूँ जो है, बहुत सारे लोगों की प्रेरणाएं हूँ, बहुत सारे लोगों के विचार हूँ, सब में मुझ में नथी हैं।
हम्म।
तो इसलिए ऐसे कहानी में भी होता है, रचना में भी होता है। कोई ए, ए, एक की केवल आ, कोई एक चीज़ मैं कहूँ यही महान है, ये, ये इस, इसके इसके बगैर जो है वो आ, काम नहीं चलेगा किसी का जो है वो।
लेकिन कथ्य और शिल्प में द्वंद्व तो होता होगा।
देखिए, द्वंद्व से ही निख, निखरती है चीज़।
हम्म।
दुनिया की विकास ही बिना द्वंद्व के नहीं हुआ है, जिसे कहते हैं द्वंद्वात्मक भौतिकवाद।
हम्म। हम्म।
तो ये ये तो माना जाता है सभ्यता का विकास ही द्वंद्व से हुआ है।
ठीक है।
तो कथ्य और लेकिन जो एक मार्क्सवादी ट्रेनिंग थी पहले शुरुआती दौर में कि साहब कथ्य ही प्रमुख होता है और वो अपने हिसाब से शिल्प बना लेता है।
हम्म। हम्म।
अरे भाई, तब तो राम कथा अगर वाल्मीकि लिखे थे तो या तुलसीदास लिखे तो मैथिलीशरण गुप्त सब एक ही तरीके से लिखते।
हम्म।
तो भाषा और शिल्प भी कथ्य का रूप तय करते हैं जो है वो।
एक और कहानी की तरफ आ रहा हूँ। आपकी प्रमुख कहानी है जलडमरू बद्ध।
जी जी।
चार पीढ़ियों की कथा है और औपन्यासिक विस्तार की तरह है एक तरीके से।
जी। जी जी।
आपको लगा नहीं कि इस कहानी को उपन्यास का रूप दे देना चाहिए जब आप चार पीढ़ियों की कथा को एक साथ साध कर चल रहे हैं तो?
देखिए, पीढ़ियाँ मेरी काफ़ी रचनाओं में आपको एक साथ कई कई पीढ़ी हैं।
हाँ, मिलती हैं, कई जगह तीन हैं, दो हैं, लेकिन हैं, हैं, हाँ, हाँ,
हाँ, कई जगह कई जगह तीन हैं। बाद की कहानियों में तो आपको ख़ास तौर पर मिलेंगी।
हम्म,
दो तीन पीढ़ियाँ तो जैसे वजूद है तो मुझे लगता है एक दो तीन, वो भी तीन पीढ़ियों की कहानी है, तो फिर पीढ़ियाँ मिलेंगी।
हम्म, तीन पीढ़ियां हैं, हाँ, हाँ, ठीक बात है, हाँ,
तो उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं लगता है कि, और मुझे लगता है कि जैसे आप एक रचना में अगर आप सौ साल की कहानी, कभी एक कहानी में सौ साल की कहानी आप कह सकते हैं, तो अगर तीन पीढ़ियाँ चार पीढ़ियाँ आ रही हैं तो क्या दिक्कत है जो है।
हम्म।
बस बशर्ते जबरन कोई चीज़ न लाए, आपको कोई ये शौक़ ना आ जाए कि साहब मुझे चार पीढ़ियों की कहानी लिखी है। लेकिन अगर आपका काम के लिए ज़रूरी है कि चार पीढ़ियाँ उसमें आएँ तो ले आना चाहिए। अगर एक ही पीढ़ी से काम चल जाता है, एक किरदार से भी अगर काम चल जाता है, या आपको लगता है कि कोई आवश्यकता नहीं है, तो एक किरदार से चलाना चाहिए।
अखिलेश जी, इधर आपने लंबी कहानियाँ खूब लिखी, काफ़ी लंबी कहानियाँ भी आपकी हैं, लेकिन उसके बाद आपका एक उपन्यास आया। उपन्यास पर, Nirvasan पर मैं अलग बात करूँगा, उससे पहले अन्वेषण हालांकि आ चुका था, इस पर बात बात मैं करूँगा। आमतौर पर लंबी कहानियाँ जिन्होंने लिखी हैं उन्होंने उपन्यास न के बराबर लिखे हैं। उदय प्रकाश ने न के बराबर लिखे, है ना, नहीं ही लिखा। लंबी कहानियाँ खूब हैं उनकी, तमाम लंबी कहानियाँ हैं। संगत में एक कवि आए थे, नाम मैं यहाँ पर नहीं लूँगा, बहुत प्रतिबद्ध और काफ़ी लोकप्रिय कवि हैं। उनका एक स्टेटमेंट है लंबी कहानियों के बारे में जो उन्होंने एक मर्तबा किसी इंटरव्यू में दिया था और कहा था कि 15-20 साल की लंबी कहानियों में बहुत सारा गार्बेज भी इकट्ठा होता रहा, तमाम वक्तव्य, तमाम तरह की भाषणबाजी, आत्ममुक्ता, वाकजाल, वहाँ ये खतरे बहुत हैं। अब हम वहाँ हैं जहाँ ऐतिहासिक स्थिति है ये कि बहुत सारी लंबी कहानियाँ लिखी जा चुकी हैं। ये एक पड़ताल का विषय है कि यहाँ आकर हमने अपने गद्य में क्या खोया और क्या पाया। आपको भी लगता है कि 15-20 सालों की लंबी कहानियों में गार्बेज बहुत है?
ये तोहमत लंबी कहानियों पर ही क्यों दी जाए? आप क्या छोटी कहानियों में सब बड़ी मूल्यवान ही है क्या? ये जितने उपन्यास लिखे गए या कविताएँ लिखी गई तो क्या उसमें सब कुछ हीरे मोता हीरा मोती ही तो है नहीं? तो ये तो हर विधा में होता है, जब आप हर शिल्प में होता है कि बहुत सारे लोग लिखते हैं, लेकिन वक्त के साथ अगर जो बची रहती हैं तो कुछ ही चीज़ें होती हैं।
हम्म।
तो लंबी कहानियों के साथ भी ऐसा था। बहुत बार चूँकि एक संयोग ऐसा था कि हम लोगों के दौर लगभग ये मैं बताना चाहता हूँ नाइन्टी के आस पास नाइन्टी के बाद जो है वो इसको इस रूप में देखना चाहिए। नाइन्टी के बाद ये लंबी कहानियों का दौर ज़्यादा शुरू होता है और लगभग उस समय की ज़्यादातर प्रसिद्ध कहानियाँ जो चर्चित हुई, जो मशहूर हुई, वो लंबी कहानियाँ थीं और हंस में और अधिकतर को हंस पत्रिका ने छापा था।
छापा, हाँ।
तो अब एक ये हुआ कि भाई कहानी कोई अपनी अंतर्वस्तु के हिसाब से अपनी गुणवत्ता से नहीं प्रसिद्ध हो रही है, लंबी कहानी होने के नाते, तो उस फैशन में किसी चीज़ का अनुकरण जो है बहुत सारे लोग करने लगते हैं, तो बहुत सारे लोग उस प्रेशर में लंबी कहानियाँ लिखनी शुरू किए, तो हो गया कचरा इकट्ठा जो है वो।
हम्म।
ऐसे कोई भी चीज़ चलती है तो सांप्रदायिकता पर मान लीजिए कहानी स्त्री विमर्श पर लिखना है, अब एक आ गया तो कुछ लोगों ने बहुत अच्छा लिखा, लेकिन जब ये चूँकि फैशन बन गया कि साहब इस पर लिख करके अपने नंबर स्कोर बढ़ाना है, तो उस तरह से लिखा उन्होंने।
क्या कोई मतलब एक एक तरीके की फॉर्मूला भी होता है? फॉर्मूला तो सही शब्द नहीं होगा कि वो कसौटी क्या है जिस पर उपन्यास या लंबी कहानी को कसा जाता है? आ, मसलन एक उपन्यास हो सकता है वो पचास या साठ या सत्तर पेज का हो, और हो सकता है कोई कहानी लंबी कहानी नब्बे या सौ पेज की हो, लेकिन तब भी वो लंबी कहानी कहलाती है, और वो उससे कम पृष्ठों का होने के बाद तब भी वो उपन्यास कहलाता है। ऐसा क्यों होता है?
देखिए, पहली बात जिस लंबी कहानी की बात हम लोग कर रहे हैं उसका ज़रा हम लोगों को ये देखना आखिर क्यों अचानक एक भाषा में लंबी कहानियाँ इतनी ज़्यादा लिखी जाने लगी और उसमें काफ़ी गुणवत्ता की दृष्टि से बड़ी मूल्यवान। आज भी हिंदी की अगर नब्बे के बाद आप कहानियों की एक सूची बनाएं श्रेष्ठ कहानियों की, तो काफ़ी उसमें लंबी कहानियाँ मिलेंगी जो है वो।
हम्म।
तो क्यों कहानियाँ लंबी होने लगी, इस पर भी हम लोगों को ध्यान देना चाहिए। अब इसका ध्यान ये है कि जब ये नया यथार्थ बन रहा था लगभग नब्बे के बाद जो है, या मैं कहूँगा एटी फोर एटी फाइव के बाद कि हमारे समाज में न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी आती है, सोवियत संघ का विखंडन हो जाता है, है ना, हाँ, पूरा सीन बदल जाता है और नई टेक्नोलॉजी आ गई, कंप्यूटर आ गया वगैरह।
हम्म हम्म। एटी नाइन के बाद क्या पूरा का पूरा काल? हाँ। हम्म।
तो तो अब पहले यथार्थ बड़ा दृश्य में रहता था जो है वो, उसकी पड़ताल आप दृश्य में कर सकते थे। जैसे सांप्रदायिकता थी तो उसके पहले यही था कि सांप्रदायिकता दो समुदाय लड़ते हैं और तीसरा लड़ाता है।
हम्म।
लेकिन फिर कैसे उसमें इकोनॉमी आ गई, उसमें कैसे बड़ी बड़ी चीज़ें आ गई। एक यथार्थ की जो डोर है, यानी खाद नहीं मिल रहा है तो उसकी भी डोर हो सकता है कि एक बड़ी दूर तक गई हो, कई कई तार उसके यथार्थ के चारों दिशाओं में फैल चुके होते हैं।
हम्म हम्म।
तो बतौर लेखक आप किसी की भी इतनी क्षमता नहीं होती है कि वो सब चीज़ों को जान ले जो है, वो सब चीज़ों को अपने दृश्य, अपने अनुभव जगत से प्राप्त कर ले।
हम्म।
तो इसलिए कहानियाँ लंबी इस वजह से हुई कि वो हमें हमें सब कुछ पकड़ना, अगर पकड़ना है यथार्थ को बृहद स्तर पर तो उसका आकार बढ़ेगा। और यहीं पर केवल लंबी कहानी तो लोग बोलते हैं, लेकिन वही कहानियाँ जो स्थापित हुई जिन्होंने यथार्थवाद को भी चैलेंज किया, यानी कि केवल दृश्य ही यथार्थ है, इसको भी जिन लोगों ने चैलेंज किया, ज़्यादातर उन्हीं कहानियों ने छाप छोड़ी जो है।
ठीक है।
क्योंकि यथार्थ अब केवल दृश्य में आपकी पकड़ में नहीं रह गया था, तो आप नए नए शिल्प बने, नए नए तरीके बने, तो ऐसे कहानियाँ बड़ी।
मेरा सवाल रह गया, उसका जवाब रह गया कि वो कसौटी कौन सी है जिस पे कसते हैं, क्योंकि नब्बे पेज की कहानी भी हो सकती है और साठ पेज वाला उपन्यास भी हो सकता है।
जी क्या? देखिए, अगर नब्बे पेज की कहानी कोई नब्बे पेज का कहानी कोई लिखता है, ठीक है, तो एक आकार की वजह से भी आप लंबी कह सकते हैं कि वो, वो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं, आप उसे कहानी कह दें। लेकिन अगर एक नब्बे पेज की, सत्तर पेज की कहानी को अगर आप एक उपन्यास आप कह रहे हैं, तो फिर जाहिर है कि उसमें देखना पड़ेगा कि उसके, उसने कहानी के पारंपरिक स्ट्रक्चर को कितना तोड़ा है, कितनी उसकी परिभाषा को ध्वस्त किया है।
हम्म।
और मैं कहना चाहता हूँ कि जो लंबी कहानियाँ थीं उसमें बहुत सारी कहानियों ने ये जोखिम उठाया कि जो कहानी की बनी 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 बनाई परिभाषा है कि वह एक छोटा सा क्षण होता है, या खिड़की से आप जो एक यथार्थ का टुकड़ा देख लेते हो, यानी वो एक यथार्थ का टुकड़ा है अनुभव का, उन सारी परिभाषाओं को इन कहानियों ने ध्वस्त किया।
हाँ।
एक एपिक विजन के साथ जो है कहानियाँ लिखी गईं, तो उसका तो ये जोखिम भी उठाया इन कहानियों ने।
हम्म हम्म आपकी दो कहानियां हैं, श्रृंखला और अंधेरा। आज के समाज को समझना हो तो आप इन कहानियों को पढ़ सकते हैं, और जो आज घटित हो रहा है आपकी कहानियों में पहले घटित हो चुका है। ये भविष्य की अनुगूंज कैसे सुन लेते हैं, या वो किस कैसे ये हो पाता है कि एक कहानीकार या एक लेखक वो देखता है जो संभवतः आज से दस साल बाद घट सकता है?
देखिए, कोई भी घटना या कोई भी नया आया हुआ यथार्थ जो है वो अचानक टपक नहीं पड़ता है, ऊपर से ऐसा नहीं टपक पड़ेगा।
हम्म। उसकी आहट पहले सुनाई देती है।
वो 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 लोगों के बीच, छोटे छोटे समुदायों के बीच, छोटे छोटे मोहल्लों में, घरों में वो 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 रच रचा जा रहा होता है, या वो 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 जो है जन्म ले चुका होता है। तो एक बड़ा नेता, एक बड़ा समाजशास्त्री, तो जब वो फैल जाती है चीज़, जब वो समाज में घटित हो जाती है किसी बड़ी घटना के रूप में, तब वो दर्ज करता है जो है।
हम्म।
लेकिन एक किस्सा वो जो है वो जो लोगों के बीच रहता है वो जो है, तो वो उन लोगों के बीच रहता है तो उसको पता होता है कैसे पान की दुकान पर जो है क्या चर्चाएं, लोग कैसे बन रहे हैं, लोगों का दिमाग कैसा बन रहा है जो है वो। या छोटे लोगों के बीच भी नहीं, एक लेखक को तो एक किस्सा गो को बड़े लोगों जो पावर स्ट्रक्चर के लोग हैं उनके बीच भी अगर उसकी पहुंच है तो वहाँ भी वो बातचीत सुनता रहता है, लोगों के मनोविज्ञान को पकड़ता रहता है, जो शक्ति संरचना के पाए हैं उन, उन उनको भी डिकोड करता है या उनकी भी तफ्तीश करता रहता है। तो एक जिसे कहते हैं निर्मल वर्मा का, या तमाम लोग कहते हैं कि भाई एक लेखक जो है वो आत्मा का जा, जासूस भी होता है।
हम्म।
तो आत्मा का जासूस, मुक्तिबोध का वो शब्द है या किसका मैं भूल रहा हूँ, तो वो आत्मा का जासूस वो यथार्थ का भी जासूस होता है, जो अभी सामान्य आँख से जो है सामान्य लोगों को बाद में पता चलता है, वो, वो एक लेखक यथार्थ का भी जासूस होता है, चूँकि वो लगा रहता है अपने ढंग से, छोटे-छोटे खंडों में लगा रहता है। मैंने कहा ना दुकानों पर लगा सुनेगा, तमाम लोगों की बातचीत सुनेगा, पूछेगा, सवाल कर सकता है, तो उसे पता चल जाती हैं चीज़ें।
अच्छा, जब आप पावर डिस्कोर्स रचते हैं अपनी कहानी में, मिसाल के तौर पर अगली शताब्दी के प्यार का रिहर्सल, जहाँ पर नायक प्रेम में खुद को नायिका से ऊपर दिखाना चाहता है, वो चाह और वो ऐसा उसको झुका के झुका कर करेगा क्योंकि वो अपनी लकीर तो बड़ी नहीं कर पा रहा है वहाँ पर, तो वो उन कमियों को खोजता है जिससे वो उसको थोड़ा सा नीचा दिखा सके।
हम्म।
जब इस तरीके के पावर डिस्कोर्स रचते हैं जहाँ पर किसी का आधिपत्य स्थापित करना है या दिखाना है, तो क्या लेखक के ऊपर ये दबाव भी रहता है कि इसके साथ बाकी पावर डिस्कोर्स भी चले जाएं, जिसमें जाति भी आ जाए, जिसमें जेंडर के अलावा बाकी तमाम चीज़ें भी आ जाएं?
देखिए, जिस कहानी का आप जिक्र कर रहे हैं उस कहानी का विषय ये है कि युवा पीढ़ी के दो किरदार हैं जो प्रेम की हमारी बनी बनाई अवधारणा चली आ रही है, वही सनातन अवधारणा है। और इधर भी बहुत सारी प्रेम कविताएं आप पढ़ी है या प्रेम कहानियाँ पढ़ी है, तो रहता है एक बड़ा पवित्र किस्म का उसका, उसके बारे में परसेप्शन बना हुआ है, होता भी है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो जो लोग ऐसा करते हैं गलत है, लेकिन मैं ये कहना चाहता था कि जो लालच की संस्कृति, जो बाज़ार आ रहा है, जो कैरियरिज्म आ रहा है, जो उपभोक्तावाद आ रहा है, उसने कैसे प्रेम को भी ध्वस्त कर दिया है।
हम्म। हम्म।
जो प्रेम की कोमलता है, जो प्रेम का मतलब क्या है कि मैं नष्ट हो सकता हूँ अपने पार्टनर के लिए जो है वो, मैं जो हूँ मैं तकलीफ़ उठा सकता हूँ, मैं, मैं त्याग, पहले परसेप्शन ये था, यही परिभाषा थी कि प्रेम में कितना मिट सकते हो आप जो है वो। मैं ये कहना चाहता था कि अब अब ये इस बाजारवाद ने, इस कंज्यूमरिज्म ने, इस उपभोक्तावाद ने वो उसका भी शिकार कर लिया है। और ये नई तरह का प्रेम है जिसमें कोई, जिसमें सब एक दूसरे को सोचते हैं मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं इसको बेवकूफ़ बना रहा हूँ, बना रही हूँ। और उसको सोचता है कि मैं इसका इस्तेमाल, वो सोचता है कि अगर मैं सफल हो गया तो पैसा मिलेगा, उसको सोचता है, वो सोचती है कि नहीं इसका कैरियर है, और चीज़ें बिखर जाती हैं उसमें अंततः जो है।
ठीक है। हाँ।
तो ये था, उसमें कोई पावर स्ट्रक्चर की ऐसी, तो दोनों ऐसा ना, अगर वो सोच रहा है कि मुझे धोखा देना है, मगर अगर नहीं मेरा बना तो मैं धोखा दे दूंगा, तो वो भी सोच रही है कि नहीं मैं कोई और पार्टनर तलाश लूँगी।
चलिए मैं इसे ऐसे पूछता हूँ कि जब आप लिख रहे थे तो विमर्शों का दौर था, जब आपने पत्रिका संभालनी शुरू की खासतौर से तब वो नहीं, वो, वो नहीं है, जब विमर्शों का दौर था, अस्सी का अंत, नब्बे की शुरुआत, ये पूरा का पूरा अगर आप लें तो विमर्श नए नए आते हैं, खड़े होते हैं, उससे पहले से आ ही जाते हैं।
हाँ, लेकिन वो कहानी विमर्शों के दौर में नहीं लिखी गई थी। जी। जी।
आ, क्या जो विमर्श जितने थे वो जिस लक्ष्य की ओर मुंह करके चले थे, क्या आपको लगता है वो उसी लक्ष्य की ओर अभी भी चल रहे हैं या कहीं भटक गए हैं रास्ते में?
ये मुझे लगता है कि एक कोई भी जो अपना अधिकार है, जब तक आपके चिंतन के पीछे आपके जो प्रतिरोध आपका है या जो संघर्ष है, जो आपकी डिमांड है, जब तक उसमें अपने साथ साथ एक पूरे समाज का एक सुंदरता का स्वप्न नहीं शामिल होगा, तब तक जो है चीज़ें जो हैं वो सही शक्ल में नहीं आएंगी जो है। तो विमर्श में प्रायः ये देखा गया है कि एक शत्रु होना, एक शत्रु होना चाहिए जो है वो, तो उसमें वो जो संपूर्ण समाज की सुंदरता का स्वप्न है वो वो थोड़ा गौड़ हो जाता है। और इसीलिए आप देखें कि चाहे अगर पॉलिटिक्स में आप देखें तो पॉलिटिक्स में एक वो बहुत अच्छा है, हम सब लोग वोट करते हैं, वोट किए, जो अस्मितावादी राजनीति रही उसको सपोर्ट किए, कर रहे हैं, करेंगे, लेकिन उसकी जब उसके पीछे सुंदरता का स्वप्न नहीं होगा और सुंदरता का स्वप्न बिना किसी सच्चाई और नैतिक बल के आप जो है अचीव नहीं कर सकते हैं, तो फिर उसकी परिणति आ, आ, हम सब लोगों ने देखी है जो है वो।
हम्म।
लेकिन उसको प्रश्नांकित करने का मतलब ये नहीं है कि उस उस विमर्श को आप प्रश्नांकित कर रहे हैं, वो हो, लेकिन उसका एक विस्तार होना चाहिए, आत्म का विस्तार भी होना चाहिए। और और रचना में मुझे लगता है कि कोई चीज़ अगर आप विमर्श बहुत साथ भी देते हैं, बहुत उन्होंने काम किया, हमारे पूरे साहित्य का एजेंडा बदला विमर्श ने, ख़ासतौर पर हंस के पन्नों पर आप देखें, साहित्य को देखने का जो नज़रिया पहले था, अगर अगर वो डिबेट न हुई होती तो मेरे ख्याल से एक बदल दिया जिसे कहते हैं एजेंडा ना। लेकिन अगर कोई एजेंडा के लिए आप केवल रचना लिखेंगे, कोई विमर्श के लिए पहली से आखिरी पंक्ति तक आपको केवल विमर्श ही उसमें दिखलाना है, तो वो नहीं हो, वो एक आत्यंतिक होना चाहिए जो है वो।
Nirvasan,
जी
खूब बात हो चुकी है उस पर, खूब लिखा जा चुका है, बहुत लोकप्रिय है।
जी जी,
उस पर मैं बस इतना पूछूंगा आपसे कि Nirvasan के खुमार से मुक्त हो पाए हैं?
बड़ा टाइम लगा,
हाँ।
नहीं हो पाया था मैं। आ, बल्कि मैं बताऊं आपको कि सन चौदह में मैं उसे लिखा और सात आठ वर्ष मेरे लगे उसमें।
हम्म।
नहीं भी लिखता था तब भी साथ रहता था उसका। और अचानक जब वो पूरा हो गया तो बड़ा खालीपन सा लगा, रिक्ति भीतर महसूस हुई। और यहाँ तक कि जैसे होता ना, वो समय मेरा बड़ा अच्छा था, छपा, खूब लोग तारीफ़ कर रहे थे उसकी, खूब सराह रहे थे, एक साल के भीतर उसके तीन तीन संस्करण हो गए, तो खूब पसंद कर रहे थे, पुरस्कार उस मिल रहे थे, मतलब हर तरफ जीवन अच्छा, मेरे बच्चे ठीक ठाक कर रहे थे, लेकिन मुझे कुछ भी खुशी नहीं होती थी।
हम्म। मिल गए थे, हाँ। हम्म।
और और जैसे लगे ना कि
कुछ खाली सा हो गया।
हाँ, मुझे लगे कोई अच्छा ही ना लगे, मुझे लगा मैं कहीं अवसाद का रोगी हो गया क्या, रियल बता रहा हूँ।
हम्म।
मैं डॉक्टर के पास भी गया, मैंने कहा ये सब कुछ अच्छा लगे, मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता है।
अच्छा।
तो उसको भी लगा कि ये, ये, ये इनको डिप्रेशन है। उन्होंने कहा हाँ हाँ आपको तो देख डॉक्टर को क्या उसको नुस्खा बनाना है, समझे।
हाँ, सही बात है।
तो उसने दवाएं लिख दी, कहा आपको डिप्रेशन है। लेकिन मैंने कहा मुझे अगर है तो मुझे खुद तलाश करनी पड़ेगी कि क्यों है डिप्रेशन, ये क्यों प्रॉब्लम तो थी। तो मैंने उसे फिर सोचा कि क्या है, क्या मेरे पास था, अब क्या नहीं है। तो मुझे लगता था, फिर मैं पहुंचा वहाँ पर कि भाई ये मेरे पास था कि मैं तो सात साल उसी उपन्यास के साथ जिया, नहीं लिखता था, सोने के पहले भी दिमाग में यार अच्छा इसको लिखना है, उस करेक्टर को ऐसे करना है, वो चीज़ डालनी है, वो निकालना है, वो चलती रहती थी प्रक्रिया। वो साथ ख़त्म हो गया। चौबीस घंटे जब तक जगता था तब तक का साथ था, वो ख़त्म हो गया। फिर पढ़ तो पढ़ने लगा, तो फिर मैं दूसरी चीज़ें पढ़ने लगा, तो वो उबर गया मैं उससे, तो टाइम लगा उस
यानी इतना भी नहीं डूबना चाहिए।
नहीं डूबना चाहिए, बिना डूबे तो मैं मैं अब जो लिख रहा हूँ उपन्यास, फिर मैं मैं उस खतरे के बावजूद लिख रहा हूँ।
और Nirvasan में केवल व्यक्तियों का Nirvasan नहीं है, उसमें एक जगह आता है चिड़िया थी वो नहीं अब सुनाई दे रही है, यानी वो पक्षियों का भी Nirvasan है, बहुस्तरीय है Nirvasan है,
हाँ। हाँ, एक बहुस्तरीय Nirvasan है उसमें जो है वो, और अब आप अपनी जगह पर हैं। जैसे उसमें सबसे पैथेटिक जो है चाचा का Nirvasan है जो है वो, चाचा तो अपने ही शहर में है, वो कहता भी है कि भाई तुम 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 चले गए, तुम्हारा Nirvasan तो ठीक है, लेकिन मेरे का क्या होगा, मैं तो उसी जगह पर हूँ, लेकिन लगता मेरी जगह ही चली गई।
अपने ही शहर में है, सही बात है,
मैं उसी सुल्तानपुर कस्बे में हूँ, लेकिन वो सुल्तानपुर ही गायब हो गया मेरा।
ठीक बात। हम्म।
मैं जिन लोगों से प्रेम करता था वो लोग वैसे नहीं रह, रह गए,
वो एक तरीके से सुल्तानपुर पूर्वज तमाम चीज़ों की खोज है,
वो पूरे, हाँ मतलब उसमें मैंने कहा एक यथार्थ नहीं है।
एक यथार्थ नहीं है, बहुत सारी चीज़ों की खोज है, स्मृतियां हैं, स्मृतियां नष्ट हो रही हैं, फिर आप स्मृतियों को खोज, फिर पूर्वजों को खोज रहे हैं, और बहुत सारे राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, हर स्तर पर आप जाते हैं।
नहीं, और उसमें जो बात मैं कहना चाहता था, हाँ मैं ये कहना चाहता था कि जो समय आएगा
हम्म,
वो पूंजी, बड़ी पूंजी और जैसे और, और, और दक्षिण पंथ की गठजोड़ का समय होगा। ये चौदह में छप गया था उपन्यास फरवरी में ही, तब कोई ऐसा घटना राजनीतिक परिदृश्य ऐसा नहीं था। लेकिन मेरा आकलन ये था, यही उपन्यास का नाभिक भी है कि उसमें दक्षिण पंथ की चेतना और बड़ी पूंजी का गठजोड़ जो है, आप देखें उसमें यही नाभिक है उस उपन्यास में।
ठीक, पत्रिका की तरफ आ रहा हूँ। संपादन करने ने या एक लेखक के संपादक होने से उसके लेखन पर किसी तरीके का खतरा भी होता है या केवल उस सहायक के तौर पर काम करती है?
देखिए, ये खतरा चूँकि हमारे पास हमारे हिंदी समाज में बहुत सारे दृष्टांत ऐसे रहे हैं कि वो संपादक होने के बाद, और बहुत दिग्गज रचनाकार, कि वो संपादक हो गए और उसके बाद उनका काम कम हो गया लिखने का जो है वो, या कई बार एकदम से ख़त्म हो गया जो है काम जो है वो। तो मैंने भी जब संपादन शुरू किया तो लगभग ये मान, अच्छा मैं तो वैसे भी मैंने कहा शुरू में कि कच्छप गति का लेखक था, बहुत कम लिखता था, कई लंबे लंबे अंतराल हो जाते थे, तो अंतराल वो स्वाभाविक अंतराल था।
हम्म। हम्म।
लेकिन हमारे तमाम शुभचिंतकों ने ये कहना शुरू किया अब तो ख़त्म, अब अब तो संपादन करने लगा, अब तो लेखक।
हम्म। आप एक नहीं, दो नहीं, तीन, चार पत्रिकाओं के संपादक रहे।
हाँ, मतलब एक बस दो तीन, तीन ही मानिए, चार तो ऐसे ही है। संपादन से जुड़ा रहा, संपादक तो दो का ही रहा। तो, तो ये कहा कि भाई ये अब लेखक के, इनके लेखक की अब मृत्यु, ऐसे नहीं कहा होगा, लेकिन जो <laughs> पहुँच, जो पहुँचती है आप तक बात जो है, क्योंकि सीधे तो आपसे कोई कहता नहीं है, लेकिन बात इधर उधर से पहुँचते, भाव उसका ये था कि अब एक अखिलेश के लेखक की मृत्यु हो चुकी है।
मृत्यु हो गई है। मतलब हाँ, कम हो गया। हाँ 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 हाँ।
तो मुझे लगा कि ठीक है, देखते हैं। तो मैंने काम किया, तो आपके सामने है। दरअसल मुझे लगता है कि लेखक की, एक संपादक जो है, लेखक को मौत के मुहाने पर नहीं ले जाता है।
हम्म।
जो संपादन की गहमा गहमी होती, जो आकर्षण होता है, जो आप जो, तो वो आपको थोड़ा पहले से सजग रहें। जैसे एक संपादक है, उसको बहुत सारे लोग बुलाएंगे अपने यहाँ गोष्ठियों में, ज़्यादातर लोग बुलाते
हाँ। क्यों चाहिए होता है लेखक को संपादक का एक मुहर, क्यों चाहिए होती है संपादक होने की?
नहीं, नहीं किसको नहीं, मैं तो, मैंने तो खुद ही कहा, मैंने मतलब आज ही मेरे जीवन में अगर एक व्यवस्था होती तो हो सकता मैं ना आता इस तरह से।
हम्म।
उसकी एक अलग कहानी Tadbhav निकालने की थी।
हम्म हम्म।
मैं तो बड़ी गर्दिश में था, मैं, मेरे सामने विकल्प ये था कि मैं अपने परिवार को लेके गांव चला जाऊं, वहीं गांव के स्कूल में अपने बच्चों को पढ़ाऊं।
हम्म।
मैं तो एक ऐसे ज़िंदगी के मुहाने पर पहुंच गया था, दुर्भाग्यवश जो है वो। तो एग्जैक्ट मैं बता रहा हूँ, मैंने कोई इतनी बड़ी महत्वाकांक्षा से पत्रिका नहीं शुरू की थी।
हम्म, हम्म।
मैं तो सोच रहा था कि भाई चलो एक श्री लाल जी पर या किसी पर निकालते हैं पत्रिका, तो हाँ पहले निकालते हैं, उसको थोड़ा सा काम भर का हो जाएगा, उसके बाद वो हार्ड बाउंड बना करके मुझे केवल तीन चार महीने का वक्त ही चाहिए था लखनऊ में, फिर कोई काम वाम ढूंढेंगे।
पहला अंक तो उन्हीं पे आपने निकाला है। हाँ।
लेकिन फिर इसमें इतना सराहना इसको मिली।
सराहना भी मिली और कई लोगों ने आपके संपादन पर सवाल भी उठाए, लिखा भी बहुत सारे लोगों ने, कई तरह की बातें हुई।
हाँ हाँ हाँ,
तो क्या एक संपादक दबाव में भी बहुत ज़्यादा काम करता है कि ये मित्र है, इसका छापना है? सीधा पूछता हूँ, कभी
वो मेरे वो मेरे उसमें दोनों से आप पूछिए, मेरे मित्रों से भी पूछिए और जो मेरा विरोध किए हैं।
हाँ। कभी समझौता किया?
मुझे लगता है मैं एग्जैक्ट ये बात तो मेरे स्वभाव में नहीं, मैं दावा करूं कि मैंने कभी समझौता नहीं, ये बड़ा एक हास्यास्पद वाक्य लगता है कि मैं ये कहूं कि मैं तो बिल्कुल नहीं समझौता किया, किया होगा। लेकिन जो आप कह रहे हैं कि कोई मेरे, मैंने अपने विरोधियों को भी छापा, जैसे कमल, मैं जिन्होंने मेरा बड़ा विरोध किया था और बड़ा अचरज उनको हुआ, जैसे कमल भारती साहब ने, उन्होंने मेरी कहानी छपी थी ये ग्रहण, बहुत ही खिलाफ लिखा था उन्होंने और बड़ी भर्त्सना करी थी उन्होंने।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
फिर उन्होंने एक लेख भी उन्होंने भेजा कुछ दिनों बाद, बहुत अच्छा लेख था वो, और मैंने उसको तुरंत, जैसे कहते हैं कि मैंने उनको छाप किया, मतलब पत्र भेजा उनको, तो उनको यकीन ही नहीं हो रहा था कि कोई ऐसा ऐसा, ऐसा भी हो सकता है।
छाप दिया। हम्म।
तो मैं जब पढ़ता हूँ तो मेरे सामने केवल वो रचना, न कोई वो मेरे बड़े गहरे दोस्त भी हैं, उनकी भी चीज़ें अगर मुझे मिली, मुझे नहीं अच्छी लगी तो मैंने बोला कि भाई नहीं, ये नहीं हो पाएगा, ये नहीं छप पाएगा।
हम्म।
तो मेरे आप कसौटी पर प्रश्न उठा सकते हैं, मेरे अपने सौंदर्य बोध पर आपको प्रश्नांकित कर सकते हैं आप, लेकिन उसमें कोई पॉलिटिक्स नहीं होती है।
हम्म। हम्म।
कोई मेरा प्रिय है, कोई अप्रिय है, ये ये चीज़ मायने नहीं रखती। बहुत सीनियर राइटर, जैसे मेरी पत्रिका की जो शान बढ़ी जिन कुछ लेखकों की वजह से, उसमें मैं एक नाम लेना चाहूँगा पीसी जोशी साहब से।
हम्म।
तो पीसी जोशी साहब ने बहुत सारी चीज़ें मेरे यहाँ उनकी छपी एक से बढ़कर एक, लेकिन फिर उनकी भी एक चीज़ मैंने वापस कर दी,
हम्म।
उन्होंने भेजा, मैंने कहा हम्म हाँ, तो लेकिन लेकिन पीसी जोशी से जब एक लेखक ने कहा कि कि देखिए वो एक से एक बढ़कर छापते हैं, तो पीसी जोशी जी का जवाब था कि उसका मूल्यांकन अगर करना है तो इससे मत करो कि वो क्या छापता है, उसका मूल्यांकन इससे करो कि वो उसने क्या क्या नहीं छापा।
बहुतों की वापस की आपने, आपके खिलाफ लिखा भी गया फेसबुक पे, लंबे लंबे पोस्ट हुए। क्या छापता है।
तो ये एक हिम्मत थी, वो इलाहाबाद ने दी थी, वो हिम्मत इलाहाबाद से ही आई थी। कई गुर भी इलाहाबाद के संपादकों ने सिखाए, शैलेश मटियानी ने सिखाया कि अगर राइटर है तो राइटर और एडिटर का संबंध ये नहीं होता कि आप उसका छाप रहे हो, आप वो श्रेष्ठ है, उसकी रचना तो आपके यहाँ नहीं कहीं और छपेगी, मशहूर होगी, तो आपकी गरज है, आप एक भिक्षुक की तरह जो है उसके पीछे लगिए जो है वो।
हम्म। ठीक है। आपके बारे में एक चीज़ अखिलेश जी कही जाती है कि आप कोई स्टैंड नहीं लेते, किसी के ना साथ खड़े होते हैं ना किसी के खिलाफ बोलते हैं।
नहीं, मैं तो ये ये भ्रांति है। मेरे दोस्तों से पूछिए या किसी भी मुद्दे पर आप पूछिए जो हिंदी के सबसे बड़े शक्ति केंद्र रहे होंगे, मैं सबके विरुद्ध मैंने लिखा भी है।
हम्म।
भाई लेखन से बड़ा सबूत तो होता नहीं है।
हम्म।
राजेंद्र यादव थे, वो उनकी छपी, उनका होना सोना क्या है, इस तरह से था उनका एक लेख छपा। मैंने लिखा उसके खिलाफ जो है वो। उन्होंने कहा भी बल्कि अरे अखिलेश अब तुम भी हुआ हुआ में शामिल हो गए, उनकी जो शैली थी। नामवर सिंह के विरुद्ध मैंने लिखा। मेरे टीचर थे दूधनाथ सिंह, उनके उपन्यास पर मैंने उनके खिलाफ लिखा। तो ये ये जो आप कह रहे हैं मेरी समझ में नहीं आ रहा। और मेरे बारे में तो यही है कि भाई ये तो दोस्तों के दोस्त हैं, साथ खड़े होते हैं जब भी कोई बात, और तमाम वैचारिक मुद्दों पर। अब ये ज़रूर है कि जो रोज़ रोज़ होता है सोशल मीडिया पर, तो जब मैं फेसबुक पर नहीं हूँ तो मेरे पास, मैं चाहूँ भी, कई बार उत्तेजना होती है कि इसमें मैं शामिल हो जाऊँ एक पक्ष से, लेकिन ए, मेरे पास गुंजाइश नहीं है कि मैं उस,
उसी के बात कर रहा हूँ हाँ। नहीं नहीं फेसबुक पर नहीं है लेकिन खबर आप सारी रखते हैं।
हाँ खबर तो जैसे होती है ना, मेरी पत्नी बता देती हैं, फिर मैं देख भी लेता हूँ कभी कभी।
हाँ।
मेरे दोस्त लोग हैं जैसे वीरेंद्र जी हैं, वीरेंद्र यादव हैं, बहुत बार कोई चीज़ होती है तो मुझे भेज भी देते हैं उसका लिंक जो है, तो मैं उसको दे, बहुत सारे दोस्त मेरे हैं लिंक भेजते हैं मुझे, यही सोचते हैं भाई इसको।
हाँ।
तो मोटी मोटी चीज़ें जैसे किसी ने बता दिया कि आजकल ये विवाद चल रहा है तो मैं देख भी लेता हूँ जा कर के।
हाँ।
मेरे ही बारे में मान लीजिए कोई प्रशंसा में भी छपता है, निंदा में भी छपता है, तो जो प्रशंसा में लिखा होता है वो तो भेज देता है लिंक, तो उसको भी देख लेता हूँ। लेकिन ये है कि जब खिलाफ छपता है तो लोग बताते हैं, उसको भी जाके देख लेता हूँ। तो ऐसा नहीं है, लेकिन स्टैंड रोज़ रोज़ का क्या स्टैंड लेना, जब एक लेखक को जब ज़रूरत, जब बाकी बड़े जितने प्रदर्शन हुए, चाहे बाबरी मस्जिद के बाद जो प्रकरण रहा हो या स्त्रियों के मुद्दे पर जब भी हुए, तो मैं शामिल रहा हूँ, सारे आंदोलनों में मैं शामिल रहा हूँ। मैं तो आंदोलन से ही हम लोगों के व्यक्तित्व की निर्मित हुई थी और व्यक्तिगत स्तर पर भी स्टैंड लेते रहे हैं, चाहे जीवन में दोस्तों का मुद्दा हो या राइटर्स का मुद्दा हो, तो ऐसा। लेकिन अभी रोज़ रोज़ जब बहस हुई फेसबुक पर, मान लीजिए रामविलास शर्मा को लेके हो गई, रामचंद्र शुक्ल को लेकर हो गई, या जो तीन दिन का मुद्दा होता है वो मुद्दा ख़त्म हो जाता है, तो मैं उसमें स्टैंड नहीं लिया मैंने, चाहे मान, लेकिन जैसे मान लीजिए पुरस्कार वापसी का मसला है, लिया ना स्टैंड।
हम्म।
जब मेरे पास कोई आया पूछा आपका क्या राय है, तो मैंने राय दी। तो ऐसा नहीं है, लेकिन वो बस या मैंने कहा ना आज युग यह है कि तुरंत दिख जाए। और एक लेखक का काम रोज़ रोज़ थोड़ा है कि कोई घटना घट गई तो उस पर भी वो प्रतिक्रिया व्यक्त कर रहा है, और ये अपने को अर्थशास्त्र का भी ज्ञाता बता रहा है, इतिहास का भी, जैसे कोई संस्कृत विशेषज्ञ हो वो, तो
क्या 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 गुस्सा आपकी कमजोरी है?
गुस्सा तो किसी के भीतर होगी तो <laughs> जाहिर है कि वो कोई,
आप जल्दी हो जाते हैं
हाँ मुझे आता है, मतलब गुस्सा आ जाता है मुझे। हाँ
तो इसका आपके लेखन पे या व्यक्तिगत तौर पर कोई प्रभाव पड़ता है?
लेखन पर प्रभाव ये पड़ता है कि नहीं पड़ता है, इसलिए कि मैं मैंने कहा ना, मैं तो धीरे धीरे लिखता हूँ, एक सिटिंग में मैं लिख ही नहीं पाता हूँ।
हम्म।
तो मान लीजिए कभी कोई गुस्से में कभी कोई चीज़ लिखी नहीं मैंने,
हम्म।
वो लिखा लि, लि, मान लीजिए लिखा भी जाए तो फिर वो ठीक हो जाएगा। चूँकि मैं, मैंने कहा ना, मैं तो सात आठ साल में Nirvasan लिखा, ये उपन्यास भी पाँच साल तो हो ही गया है, तो पाँच साल में लिखा, तो वो कोई भी एक भावावेग नहीं रह जाता है। लेखन में हमेशा भावावेग को मैं मानता हूँ विरुद्ध है वो यथार्थ की अभिव्यक्ति में जो है। व्यक्तिगत जीवन में ज़रूर होता है कि किसी को मैंने कड़ुआ बोल दिया तो बहुत दुख होता है और कड़वाहट मेरी ज़बान पर रहती है, मैं कड़ुआ बोल ही देता हूँ जो है, बहुत बार अपने को कंट्रोल करता हूँ, लेकिन धीरे धीरे अब काफ़ी कंट्रोल कर लिया है।
हम्म।
फिर भी मैं कहूँगा कि गुस्सा आता, फिर मैं बहुत पछताता हूँ मैं तो। लेकिन ये ज़रूर है कि मैं पछताता हूँ और मैं माफ़ी भी मांग लेता हूँ। अगर मुझे लग गया कि मेरे से गलती हो गई, मैं छोटे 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 बच्चे को भी अगर डांट दिया मैंने गलत, तो या या तो मुझे पछतावा होता है, मैं माफ़ी मांग लेता हूँ उसे।
हम्म। लेखन में किसी के साथ पहले अच्छे संबंध रहे हों, फिर बिगड़ गए हों, क्या उस चीज़ का मलाल है?
हाँ है, दो लोगों का नाम मैं लेना चाहूँगा जिसमें सबसे ज़्यादा मुझे जो अच्छा मेरा संबंध रहा है और मेरे हीरो की तरह थे, मैं ज्ञानरंजन जी का नाम लेना चाहूँगा। मेरे इतने अच्छे रिश्ते उनसे, बड़ा स्नेह उनका मेरे ऊपर था, उनके व्यक्तित्व का, उनके लेखन, सबका मैं प्रशंसक था।
हम्म।
लेकिन गड़बड़ हो गया। मेरे घर आते थे लखनऊ में, मेरे घर रुकते थे, पति पत्नी मेरे घर रुकते थे, और तब तो मोबाइल नहीं था, उस युग से था, तो जैसे आ, मेरे घर में भी फ़ोन नहीं रहता था, तो ऑफिस में वो कई बार किसी दफ्तर, किसी के दफ्तर से मिला देते थे फ़ोन, हाल चाल लेते।
हम्म।
इतने अच्छे अच्छे पत्र उनके मेरे पास हैं। तो वो जिसे कहते हैं कोई चीज़ आपकी खो गई हो, तो उनसे संबंध बिगड़ जाने का नहीं मेरी तरफ से नहीं था, वो उन्होंने ही एक, लेकिन उनके भीतर भी भावुकता थी।
हम्म। हम्म।
जब मिले, जब हम, जब भी हम लोग मिले तो सामने, जैसे एक बार ये युवा कवि हैं पंकज चतुर्वेदी, आलोचक हैं, उनकी शादी थी, तो मैं भी गया था और उनको भी आना था, वो भी आए ही थे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो बहुत बहुत सारे लोग आए थे उसकी शादी में, तो सब लोगों का उस दृश्य का था कि भाई देखें दोनों मिलते हैं तो क्या क्या क्या, क्या दृश्य होता है जो है वो। लेकिन ज्ञान जी मिले, इतने बड़प्पन, इतना प्यार का प्याला लेकर के जिसे कहते हैं, उन्होंने इतना हमेशा अपने साथ रखा उन्होंने।
और दूसरा नाम?
दूसरा मुझे लगता है मेरे उदय प्रकाश से भी अच्छे, बहुत अच्छे संबंध थे। अच्छे संबंध मतलब वो एक मेरे सीनियर राइटर थे और बहुत पसंद मुझे थे, पसंद हैं।
और वो भी मुझे बहुत पसंद करते थे, बड़ा मानते थे।
हम्म।
यानी मेरा जब मुक्ति संग्रह आया था तो उन्होंने उसकी समीक्षा लिखी थी, और जिसे कहते हैं ना कि कलम तोड़ कलम तोड़ दी, जैसे जैसे कहते हैं, ऐसी समीक्षा लिखी थी। उसमें उन्होंने लिखा कि ये हिंदी हिंदी कहानी, ये हिंदी कहानी में ऐसा संग्रह आ गया है कि मतलब वगैरह वगैरह।
लेकिन फिर संबंध थोड़े से आपके ख़राब हो गए।
वो भी मुझे मैं समझ नहीं पाया, मतलब मेरी तरफ से कोई ऐसा नहीं था। उन्होंने ही धीरे धीरे उनको
क्या कभी अपने समकालीन रचनाकारों में किसी के साथ आपको ईर्ष्या हुई?
ना, मुझे ईर्ष्या नहीं होती कभी। ये ये मेरे समकालीन भी बता सकते हैं उनकी चीज़ों का इतना बड़ा प्रशंसक हूँ मैं, प्रशंसा करता, अपने से नए लोगों का भी करता हूँ। लेकिन बल्कि एक एक दोस्त से मैंने बोला भी तो उन्होंने कहा कि भाई ईर्ष्या तो होती है। मैंने कहा मुझे तो ईर्ष्या नहीं होती है। तो कहा तुमको क्यों होगी? कहा तुम तुमको तो सब मिल गया, तो तुमको क्यों ईर्ष्या होगी? हमने कहा कि क्या मिल गया? कहा नहीं नहीं, जो भी मिलना चाहिए हिंदी में तुमको तो सब मिलता ही है, तो तुमको क्यों ईर्ष्या होगी? ईर्ष्या हमको होती है तुमसे।
क्या क्या आपकी कम आलोचना होना
हम्म।
बाकियों के मुकाबले, अगर किसी लेखक की कम आलोचना हो, मान लीजिए
आलोचना मीन्स
खराब लिखा गया या कमियां कम निकाली गई, क्या इसके पीछे Tadbhav पत्रिका है कि लोगों को लगे कि हम वहाँ ना छप पाएंगे?
हाँ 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 हाँ। देखिए देखिए Tadbhav जो शुरू हुई थी नाइन्टी नाइन में, ठीक है, और नाइन्टी नाइन के पहले नाइन्टी नाइन के पहले नामवर सिंह मेरे ऊपर लिख चुके थे मेरी प्रशंसा में, राजेंद्र यादव लिख चुके थे, रविंद्र कालिया लिख चुके थे, ज्ञान रंजन तारीफ कर चुके थे, बहुत बड़े समाजशास्त्री अरे शिक्षा शास्त्री कृष्ण कुमार जी मेरी प्रशंसा, एक से एक दिग्गज लोग।
हम्म। हम्म।
तो ये सब लोग मेरी प्रशंसा कर, तो ऐसा जैसे, तो मैं ये नहीं कहना चाहूँगा कि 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 मतलब ये मुझे नहीं लगता कि Tadbhav की है, Tadbhav की वजह से बल्कि ये ज़रूर हुआ कि बहुत विरोधी हुए हो। Tadbhav कोई मंथली पत्रिका तो थी नहीं कि इसमें ज़्यादा लोगों की समाई हो जाए, तो इसमें शत्रु इसने ज़्यादा बनाए।
कभी लिखने के लिए केवल कहानी लिखी?
हम्म। ऐसा कभी नहीं, मैं प्रेशर में लिख ही नहीं पाता। मैंने कहा ना कि मुझे बड़ा समय चाहिए।
एक सवाल व्यक्तिगत कि आपकी इस पूरी यात्रा में आपको आगे बढ़ाने में आपके साथी का कितना योगदान रहा?
देखिए, उनका योगदान काफ़ी रहा। कभी उन्होंने कोई मेरे संघर्ष के दिनों में भी, मैंने कहा ना कि एक बड़ा अनिश्चित जीवन था,
हम्म।
आर्थिक भी कठिनाइयाँ रहीं, लेकिन कभी कोई उनकी तरफ से कंप्लेन नहीं रही जो है वो। हमेशा साथ दिया उन्होंने और कभी कोई शिकायत नहीं, कोई डिमांड भी ऐसी नहीं कि ये होना चाहिए। दूसरी चीज़ ये थी कि भाई वो एक, वो भी सुल्तानपुर की हैं, छोटी जगह से आई थी, हम भी आए थे, लेकिन उनकी कोई, हम तो बहुत सारे लोगों से मिले जिन्होंने बनाया मुझे एक, लेकिन वो आई और आ, मेरे माता पिता भी साथ में थे, तो लेकिन हमेशा जिसे कहते हैं कि सबका साथ दिया उन्होंने, कि केवल मेरा ही नहीं, बच्चों के साथ भी रही, माता पिता मेरे थे, उनका भी जितना उनका भी साथ दिया पूरा। तो और दूसरी चीज़ मैं मैं जैसे जो मेरे भीतर कमी है, जैसे होता है ना, कहा जाता है छत्तीसगढ़ छत्तीस गुण मिलने चाहिए साथ, लेकिन मुझे लगता है कि भाई न मिले कुछ, ज़्यादातर न मिले तो अच्छा, एक का दूसरा बने। जैसे मैं भुलक्कड़ में कागज़ भूल जाता हूँ और कोई चीज़ कहाँ गई तो सारी मतलब हाँ या, याद करती हैं। तो या, या उनका रहा काफ़ी, कम से कम इतना तो रहा ही कि कोई बाधा अगर उसे आप बहुत कम करें तो ये इतना मैं कहना चाहूँगा कि कभी कोई समस्या नहीं पैदा की।
अपने जीवन का कोई ऐसा काम जिसको देखकर आप ये कह सकें कि इस पर मुझे गर्व है, कोई ऐसी कहानी जो शिखर कहानी लगती हो आपको अपनी, या कोई ऐसा काम, कुछ भी?
मुझे मैं बताऊं कि मुझे आ, हमेशा लिख लेने के बाद जो है मतलब मैं मुझे कमियां दिखने लगती हैं, लोगों में भी ऐसे दिखने लगती हैं और अपने अपने भीतर भी दिखने लगती हैं। तो मैं मुझे लगता है कि अभी कोई मेरे पास ऐसा नहीं है कि मैं गर्व करूं। मोटे तौर पर हाँ ठीक है, ये बेहतर है, ये ये अच्छी है, या इतना मैं इसे इतना ही कर सकता था, लेकिन बहुत दुनिया में इतना श्रेष्ठ लिखा गया है, इतने उत्कृष्ट काम किए गए, करना चाहिए मुझे और अच्छा करना चाहिए। मुझे कोई गर्व गर्वानुभूति नहीं होती है।
हम्म।
मैं तो जीवन में भी जिसे कहते हैं कि मुझे किसी चीज़ को लेकर जैसे मैंने कोई अपनी तरफ से अच्छा काम मान लीजिए हो भी गया तो कोई उसे गर्व करने लायक मुझे नहीं लगता है।
कोई ऐसा काम जो आप करना चाहते थे, नहीं कर पाए और करना चाहते हैं?
मुझे लगता है मैं मुझे पढ़ना और चाहिए था, मैं मैं और पढ़ता और लिखता जो है, लेकिन मेरे जीवन की परिस्थितियां ऐसी नहीं रही और अभी भी नहीं बन पा रही हैं कि मैं सब कुछ छोड़ करके, मुझे लगता है मैं कई छोटे छोटे उपन्यास और भी काम कर सकता था और उपन्यास भी लिख सकता था, कुछ किसी कोई और विधाओं में काम करना चाहिए मुझे, मनचाहा पढ़ने के लिए समय निकाल करके पढ़ता मैं। तो मुझे लगता है कि थोड़ा मुझे जीवन की अव्यवस्था ने जो है वो मोहलत नहीं दी कि मैं खूब जम करके जिसे कहते हैं, अब मेरा सद गया है, अब मेरा अभ्यास हो चुका है, मुझे लगता है मैं लिखूं तो ज़्यादा लिख सकूंगा जो है वो।
मैं बहुत देर से ये नोटिस कर रहा हूँ, आप पलक नहीं झपक रहे हैं। <laughs> ऐसा क्यों है? बहुत देर में मैं तीन चार बार <laughs> झपक चुका हूँ, आपकी नहीं झपक रही है।
नहीं, मेरी पलकें जो हैं बहुत ज़्यादा देर तक अभ्यास है।
ये भी साध चुके हैं।
हाँ और मैं मैं बहुत देर तक सांस भी रोक सकता हूँ।
अरे।
जैसे जब ये था कि लोगों ने कहा कि नहीं, मान लीजिए कोरोना जब चल रहा था कोविड का, तो लोगों ने कहा भाई ये बुखार एक बार मुझे आ गया, तो ये हुआ कि भाई हो सकता है कोविड हो गया हो।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो किसी ने कहा अच्छा सांस कोविड होता है तो सांस आप ज़्यादा देर नहीं रोक पाओगे।
हम्म।
मैंने खींचा,
<laughs>
जैसे आपकी चार बार झपक गई तो उनकी चार बार टूट गई जो है।
हाँ।
तो मैं सांस भी बहुत देर तक रोक लेता हूँ जो है वो।
चलिए इसके बाद मैं आपसे पूछूँगा कि ये कैसे ऐसे करते हैं। बहुत शुक्रिया संगत के लिए आपने समय दिया, इतनी बातचीत की, बहुत बहुत शुक्रिया अखिलेश जी।
धन्यवाद।
कहते हैं मूल भाव समाज का क्या है? प्रेम ही तो है। प्रेम नहीं है तो ईर्ष्या है, प्रेम नहीं है तो घृणा है। हर कविता या हर रचना अपने टाइम की हिस्ट्री होती है, वो अपने समय के इतिहास को रिफ्लेक्ट करती है। एक कविता से सारी चीज़ों की अपेक्षा नहीं कर सकते, वो हर काम कर दे। मुझे लगता है कि जो लोग बहुत डेमोक्रेटिक अपने को घोषित करते हैं वो अपनी मूल्यांकन करें तो कई बार उनके भीतर भी घनघोर फांसीवादी टेंडेंसीज होती हैं। रचनाकार जब कविता लिख देता है या कहानी या रचना लिख देता है, उसके बाद वो पाठक की दुनिया, पाठक की चीज़ हो जाती है। लेकिन पाठक की को इतनी ऑटोनॉमी नहीं होती है कि वो कुछ भी कह दे। आलोचक को पाठक को कवि से ज़्यादा पढ़ा लिखा अगर अगर वो इस लेवल पे आलोचना करना चाहता है तो कविता अच्छी है, कविता खराब है तब तो, तो ठीक है। जब विचारों की टकराहट होती है, हेजेमनी का जो पूरा कॉन्सेप्ट है, तो एक जीतता है, दूसरे को हारना पड़ता है।